ताकि हम लोग हमारी आज की क्लास की शुरुवात कर सके स्वागत आप सबका महा प्रलेक राशकूर्स की एक और क्लास में एक ऐसे वीक में जिसके अंदर हम लोग इतने सारे इंपोर्टन चाप्टर्स को कुम्प्लीट करने वाले हैं जो तुमारे टॉप 10 चाप्टर्स है फिजिक्स के उनमें से 4 चाप्टर्स को हम लोग इसी वीक कंप्लीट करने वाले हैं जिसके अंदर आ जाता है ग्राविटेशन एक एक और अट जी तो जैसे कि मैं बोल रहे थी सौरी मैं इसके अंदर मुझे मैं ही सुनाई देने लग गई तो जैसे कि मैं कह रहे थी कि फिजिक्स के जो most important 10 चाप्टर्स हैं उनमें से 10 चाप्टर्स में इसे 4 चाप्टर्स को हम लोग इसी क्लास में अप्टाने वाले हैं जिसके अंदर आ जाएगा ग्राविटेशन एलेक्टो स्टाटिक्स के दोनों चाप्टर्स और करेंट एलेक्टिसेटी और बीच में बोनस रहेगा रुटेशनल मेकानिक्स का I know तुम लोग कि वेन देशल में स्टूडेंस रेड़ी हैं यह क्या सasons बच्चों में जोश है जैसे हम लोग उने एक वीक में मॉडन फिसिक्स कंक्लीट किया था जैसे हम लोग उन्झे एक वीक में एक week में भी नहीं, actually मैं चार दिनों में ही kinematics और units and dimensions complete किया था जैसे हम लोग optics कर चुके है, NLM कर चुके है, WEP कर चुके, which is work energy and power क्या सब बच्चों में जोश है कि वो इस पूरे के पूरे week में इन पांच chapters को complete करें हां जी, फटा फटा से मुझे बताइए, किन-किन बच्चों में जोश बिलकुल हाए है, कि दी एक नए week के शुरुआत हो रही है, और एक नए महीने की भी शुरुआत हो रही है, है ना, ऐसे subconsciously चीज़े यार, अब obviously बात है कुछ battles तो चलती रहती है, कि तुम्हारा जो एक्जाम है में के मन्त में है, और एप्रिल शुरू हो चुका है, so I'm hoping everyone realizes कि कितना जाधे important है, अब तुमारी हर एक minute, हर एक गंडा कितना जाधे important है, so I'm hoping तुम लोग उसको multiple teachers के अंदर नहीं waste करें, एक ही teacher को चुन लो, उसी एक teacher से पढ़ लो, हर teacher को पढ़ाना आता है, लेकिन हर teacher का plan अलग होता है, तो मानो अगर for example, मेरा कुछ plan है, किसी और educator का कुछ plan है, तो मेरे आधे plan में आगे, तुम उन teacher के आधे plan में आगे, ना मेरा 100% plan देख पाए, ना उनका 100% plan देख पाए, तो जो 100% result तुम लोग को मिलना था, ना यहां से मिला, ना वहां से मिला, है ना वैसे ही अगर मैं physics, chemistry, bio की बात करो, तो जाधा ध्यान सिर्फ और सिर्फ physics में दे दिया, जाधा ध्यान सिर्फ और सिर्फ bio में दे दिया, सिर्फ और सिर्फ chemistry में दे दिया, तो अब ये एपरिल आखरी महीना है तुम्हारा maximum improvement लाने का ये आखरी महीना है तुम लोग को revise करने का और जो जो चीजे जिन जिन concept जो जो concept अभी तक नहीं इतने जादा strong है उनको strong करने का है ना तो अब भी हम लोग इस week ये निप्टाने वाले हैं देख लो फटा-फट से chapters ग्राविटेशन चाप्टर की शुरुवात करना चाओंगी कोई भी बच्चागरे आँ पर नया है My name is Samana Chaudhary, I am a physics educator for NEETUG स्वागते आप सब का महा प्रले की इस physics crash course में जिसमें हर एक चाप्टर की उपर हम लोग दो classes लगा रहें एक तो class होती है सुबह साथ बजे जिसे की ये वाली हो रही है conceptual understanding के लिए ताकि जो concept हम लोग उने समझे है finally हम लोग फिर दोपहर को तीन बजे मिले और question की फॉर्माट में हम लोग ये जान ले कि भई ठीक है concept जानतो लिए अब आओ top books में से जो top questions आ रहें उनमें इन concepts को apply करें क्योंकि अगर मानू जहां से NTA तुम्हारा examination paper बनाती है अगर तुमों सोर्थ के ही सारे questions कर लेते हो तो फिर बचता क्या है है ना तो यह हमारा intention है कि conceptual clarity के उपर तो focus करें लेकिन question solving ability के उपर भी focus करें फिर हर संडे को बारा बजे तुमारा अड़ा 247 के free आपके उपर test होता है जितनी भी DPPs है बच्चों सारी की सारी तुमनों को इस telegram channel के उपर मिल जाएगी DPPs भी मिल जाएगी class के PDFs वगेरा भी मिल जाएगी ठेके तो शुरू करते हैं हम लोग हमारी आज की इस class को ठेके बच्चों देख लो क्या-क्या हम लोग करने वाले केपलर्स लॉग करने वाले हैं केपलर्स लॉग के बाद हम लोग gravitational force के बारे में पढ़ेंगे जितने भी units and dimensions हैं फिर gravitational acceleration के बारे में हम लोग बात करेंगे फिर हम लोग बात करेंगे बच्चों gravitational intensity के बारे में फिर gravitational potential energy के बारे में फिर gravitational potential के बारे में फिर हम लोग बात करेंगे escape velocity के बारे में interstellar velocity के बारे में और ultimately हम लोग बात करने वाले हैं और्बिटल विलोसिटी के बार में दो और आदे घंटे का ये सिंगल चॉट होगा जो बच्चे ऑल्रेडी इस क्राश को फॉलो करने उन्हें अच्छे से बात है और अब विदाउट एनी फॉर्दर एडू बच्चो शुरू करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास को फटा ग्राविटेशन के चाप्टर को एक ऐसे चाप्टर के उपर हम लोग अभी डिसकाशन करने वाले हैं जिसके उपर पिशले दस साल में 21 प्रीवेस या क्वेशन पूछे गए हैं मतलब तुम अगर देखो ना ओन एन आवरेग दो से तीन क्वेशन इस पॉर्टकलर क्वेशन हैं तो शुरू करते हुए तो नंबर वान टॉपिक जो बच्चों हमारे यहां पर आता है ने इस केपलर लोग तो केपलर लोग पेसिकली हम लोग को यह बताता है कि देखो वी अलरेड़ी आरवेर अब दिस पाट कि जितने भी प्लानेट से हमारे सोलर सिस्टम म पर तीर लोज हैं तो केपलर की लोग के उपर जाने से पहले सबसे पहले मैं तुम लोग को अलिप्स के बार में बता देती हूं तो देखो आयम वेरी शॉर कि तुम लोग को सर्कल के बार में पता होगा सर्कल क्या होता है तो देखो मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं सर्क अगर मैं दो similar circle लूँ और उनके center को coincide करवा दो जैसे कि मानू मैंने ये एक circle लिया और मैंने एसा एक और circle लिया जिसका center इसी के साथ coincide कर रहा है तो मुझे circle ही मिलेगा obvious सी बात है मुझे circle ही मिलेगा if I am taking two circles which are similar और मैं उनको एक दूसरे के ऊपर रख दूँ तो obvious सी बात है वो भी मुझे circle ही मिलेगा अब मानू अगर मैं दो similar circles लूँ लेकिन उनके center को coincide ना करवा हूँ फिर ellipse बनता है कि ये मेरे पास एक circle आ गया ये मेरे पास एक circle आ गया लेकिन इन दोनों के centers है वो coincide नहीं कर रहे है तो अब ये जो structure है इस structure को ellipse बोला जाता है और यहां पर ये जो ellipse है जिन दो circle से बनता है उन circle के center को foci बोला जाता है ध्यान से देखेगा बिलकुल सारी basic चीज़े भी बताऊंगी जैसे basic बाते ही हैं कि मैं तुम्हें ellipse के बार में बता रही हूँ तो ये जो ellipse ऐसे दो circle से बनता है इन circle के center को यहां पर क्या बोला जाता है focus singular हो गया foci plural हो गया क्योंकि हम पर दो focus है इसलिए इसको हम लोग दो foci बोलते हैं because foci is a plural term ठीक है अब मैं यहां पर तुम्हें बोल लूँ एक तो यह आ गया कि तुम्हें समझ आ जाना चाहिए circle का एक center होता है लेकिन एक ellipse के दो focus होते है दूसरी चीज़े हम पर यह आते है कि अभी मानो यह जो मेरे पास green structure बढ़ता है circle के साथ ऐसा नहीं होना था मानो अगर यह मेरा circle होता है ना मानो अगर यह मेरे पास circle होता तो भई चाहे मैं इसको ऐसे divide करते यह भी diameter आता which is two times the radius चाहे मैं ऐसे divide करते वो भी diameter आता which is two times the radius but now this is not a circle this is an ellipse which is made up of two circles तो एक line मुझे चोटी देख रही है एक line मुझे बड़ी दिख रही है तो मैं तुम्हें बोल रही हो कि यह जो चोती line है ना यह जो चोटी line है बस इसी को minor axis बोला जाता है फटा-फट से देख लो यह जो छोटी line है इसको minor axis बोला जाता है which is this line और यह जो बड़ी वाली लाइन तुम लोग देख पा रहे हो इसको major axis बोला जाता है अब देखो अगर किसी बच्चे को circle का मतलब पता है तो semi circle का तो पता ही होगा semi circle का मतलब आधा circle उसी तरीके से में तुम्हें बोलने हो कि यह जो मेरी minor axis है जैसे कि यह मेरे पास semi major axis हो गया यह मेरे पास semi major axis हो गया तो जो reason जिसकी वज़े से मैं तुम लोग को ellipse के बार में पढ़ा रहे हूँ क्योंकि यहां पर term आते हैं जैसे कि अगर मानू मैं केपलर के पहले law की बात करूँ जिसको law of orbit बोला जाता है तो law of orbit यही बोलता है कि जो planets हैं वो sun के around जो sun के around revolve करते हैं circular orbit में नहीं करते हैं elliptical orbit में करते हैं और यह ऐसे revolve करते हैं such that the sun is located at one of the foci तो तुम्हें समझ ही नहीं आएगा इसका मतलब अगर ellipse नहीं आता है क्योंकि foci अगर मानो जो planets है वो रवाल्फ करें sun के around तो elliptical orbit में करेंगे और उस ellipse के दो फोकाई है उन फोकाई में से किसी एक फोकाई के उपर जो हमारे सूरज चाचू है वो यहां पर प्रेसेंट होगे तो अभी मानो अगर मैं तुम्हें बोलू कि यहां पर जो planet है इस elliptical orbit में गूम रहा है यह मेरा planet है यह एक फोकाई आ गया यह दूसरा फोकाई आ गया तो मैं तुम्हें बोलू कि मानो जो sun है वो यहां पर प्रेसेंट है तो तुम लोगों की understanding होने जाए इसका मतलब अगर planet यहां पर है तो वो sun से सबसे जादा पास में मतलब यह वाला जो distance है वो सबसे जादा छोटा है क्योंकि तुम देखो ना circle में ऐसे होता है कि मैं center से surface इसके किसी भी point के उपर जाओं सारे के सारे equal distance है which is the radius ellipse में obvious ही बात ऐसा नहीं होगा यह distance अलग है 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 तो मैं तुम्हें बता रहे हूं याद रखना कि अगर मानो for example sun यहां पर है तो यह वाला distance सबसे ज़ादा पर हो तो मैं बोल सकती हूं कि वो सन के सबसे जादा करीब है जब गर्मियां होती है जब गर्मी का पीक टाइम होता है ज pred新rt यहाँ पर सब जादा करीब है और इस तरीके से कि यहां पर प्लानेट सन के सबसे जादा पास पहें, यहां पर प्लानेट सन के सबसे जादा दूर है, So this is the law of orbits, ठीक है? अब अगर मानू मैं दूसरे law के उपर हाँ, तो दूसरा law आता है law of areas, तो law of areas यह बोलता है, कि जब प्लानेट सन के अराउंड रिवॉल्फ कर रहा होता है, तो अंगलर मोमेंटम जो प्लानेट का है, वो सेम होता है, अब I know मैं कल तुम लोग को rotation mechanics कराने वाली हूँ, तो तुम लोग को ज़्यादा अंगलर मोमेंटम के बार में नहीं बता होगा, लेकिन अगर तुम 11th past भी हो, तो तुम लोगोंने सुना होगा, कभी भी कोई भी चीज, अगर एक particular axis के about revolve करते हैं, तो उसका अंगलर मोमें मोमेंटम होता है, MVR, तो मैं तुम्हें बोल लोग कि जब यह मेरे पास मानो, मैं system को planet नहीं मान रही हूँ, मैं system को मान रही हूँ, sun और planet, तो अगर मैं system को sun और planet मानते हूँ, तो अविसी बात है, कोई external force तो लगा नहीं है, तो कोई external force नहीं लगेगा, तो linear momentum नहीं होगा, यह वाली चीज बिल्कुल skip होई होगी, यह वाली चीज बिल्कुल नहीं समझाई होगी, उन बच्चों को जिनको torque और angular momentum नहीं पाता है, but don't worry, कल की class में हम लोग rotational mechanics सिक करने वाले, अभी के लिए रट लुग, because I cannot make this class, I cannot dedicate 15 minutes to just explain the torque and angular momentum, ऐसा है नहीं एक statement है, statement बता तो अग्लर मोमेंटम और torque तुमें clear होजाएगा, तो अभी के लिए as it as यान रखो, तो मैं तुमें बोने हो, अगर मैं system में sun और planet दोनों को ले लूँ, तो कोई external force नहीं है, कोई external torque नहीं है, तो angular momentum नहीं चेंज होगा, अब angular momentum नहीं चेंज होगा, इसका मतलब यह कि मानू मैं दो position ले लू प्लानेट की, एक position प्लानेट की मैं ये ले लू, दूसरी position प्लानेट की मैं ये ले लू, यहाँ पर ये sun से इतने distance के उपर है, यहाँ पर इसकी velocity va है, यहाँ पर इसकी velocity vb है, तो मैं बोल रहे हूं कि जो planet का angular momentum यहाँ पर है, वही planet का angular momentum यहाँ पर है, मैं बोल दूँ इसका मतलब यह है कि mass of the planet तो obviously बात है planet चाहे अपने orbit के किसी भी point के उपर उसका mass तो इतना ही है तो अगर मैं बोल रहे हूं कि planet के लिए mvr की value constant रहेगी उसके orbit में तो mass तो ऐसी constant है ना इसका मतलब क्या इसका मतलब vr की value सेम रहने वाली है कि अगर मानू यहां पर velocity va है और distance from the sun ra है यहां पर अगर velocity vb है और distance from the sun मेरे पास rb है तो मैं बोल रहे हूं that va ra it is going to be vb rb बहुत ही जादा easy topic है बिलकुल direct question पूछे जाते हैं कि मानू मैं तुम्हें की question दो कि भाई मेरे पास ना यहां पर sun है और planet उसके around elliptical orbit में गूम रहा है तो मानू मैं तुम्हें बोलू कि यह जब planet का distance sun से r है उसकी velocity 5 meter per second है तो बता हो उसकी velocity कितनी होगी जब वो sun से 2 r के distance के उपर है तो मैं तुम्हें बोलू कि यह जो हमारा second law है जिसको law of areas बोला जाता है this is based on the conservation of angular momentum कि भाई देखो planet का पहले जो angular momentum था sun के about चाहे उसकी position यह हो या फिर जो planet का angular momentum है sun के about जब उसकी position यह है वो angular momentum सेम है mvr सेम है तो मास तो वैसे भी नी चेंज हो रहा ना इसका मतलब तुम समझ गए कि हमारा जो law of areas है वो बोलता है कि vr की वाल्यू एक planet के लिए एक particular orbit के लिए constant रहेगी तो अगर मानू मैं इसको पहली position मानू और इसको मैं दूसरी position मानू तो मैं बोल दूँगी that v1 r1 it is equal to v2 r2 तो मानू अगर पहले वाले point के उपर velocity 5 meter per second है पहले वाले point का जो distance है sun से अगर हो r है then that is going to be equal to second वाले point के उपर velocity कितनी है multiplied by second वाले point का जो distance है sun से कितना है तो तुम लोग देख पा रहे हो वीटू की वाले कितने आगे 2.5 meter per second ऐसे previous के questions है तो यह मेरे बास वीटू की वाले कितने आगे 2.5 meter per second not very difficult to understand this तो यह तो हो गया बच्चो एक तरीका देखने का जैसे कि यहां पर if I have to say कि भाई force हो जाता है rate at which the momentum is changing फिर उसको मैं ऐसे भी तो लिख सकते हूँ न तो basically मुखोटे बदल रहे हैं इनसान तो सेम ही है देखो कि मुखोटे बदल रहे हैं लेकिन इनसान तो सेम ही है कि मैंने अलग-अलग तरीके से एक equation को लिख दिया लेकिन equation तो सेम ही है तो मैं तुम्हें ये बोल रहे हूँ कि जैसे हमारे पास ये equation आ गई law of areas की कि भाई कभी भी planet अगर एक orbit में revolve कर रहा है न तो किसी भी point के उपर v multiplied by r लिख ले न वो हर एक point के v multiplied by r के से equal होगा है न अब मैं बोल लिख लिए हूँ इसको लिखने का एक और तरीका जानते ह तो मेरे पास vr की value constant है तो vr हो जाता है मेरे पास dx by dt so dx by dt multiplied by r constant है distance multiplied by distance area होता है जैसे कि देखना मैंने क्या बोला मैं तुम्हें बोल रहे हूँ कि मानों ये मेरे पास इस तरीके से r का distance है यहाँ पर इस तरीके से छोटी से dx की value इस body ने cover कर ली तो अगर मैं इन दोनों को multiply कर दूंगे तो basically मेरे पास area आजाएगा तो I can say कि भई जब मैं यहाँ पर जब v multiplied by r को constant कर रहे हूं मतलब जब मैं dx by dt multiplied by r को constant कर रहे हूं तो मैं da by dt को constant कर रहे हूं where this is the small area that the planet has elast with respect to the position of the sun तो मेरे पास यहाँ पर एक और equation आजाती है which is कि कभी भी अगर मानो प्लानेट एक सन के around revolve कर रहा है तो एक प्लानेट की जो angular velocity है da by dt what is this da by dt इसको क्या बोला जाते है इसको बोला जाते है angular velocity angular velocity एरियल विलोसिटी एरिया की विलोसिटी जैसे dx by dt होता है displacement velocity है न तो da by dt हो गया है मेरे पास aerial velocity तो हम यहाँ पर देख प रहेगी तो यह तो हो गया थोड़ा सा mathematical टाइप हो गया अब अब मैं इसको न विज्वालाइज कराती हूं जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलो कि मेरे पास एक प्लानेट है सन के around revolve कर रहा है ठीक है तो मैं तुम्हें बोलो कि मानो यह जो प्लानेट है न टीवन के टाइम म कि मानो यहाँ पर aerial velocity आगे कितना area cover किया divided by कितने time में यहाँ पर aerial velocity आगे कितना area cover किया divided by कितने time में तो मैं तुम्हें बोल लियो aerial velocity सेम होगी कि अगर किसी time interval के लिए aerial velocity इतनी है और दूसरे time interval के लिए aerial velocity इतनी है तो वो दोनों सेम है इस इस वेरी एजी बात बस यह है कि म मैं बिल्कुल derivation की point of view से बात करें। सारी conceptual discussion करें। तो time लग रहा है। बता तो मैं तुम लोग को as it is भी सकती थी लेकिन तो मैं बता भी तो होना चाहिए। कहां से आ रहा है। So now you must understand law of areas is based on the conservation of angular momentum जहांसे main equation आती है ये फिर हम सोचते हैं कि यार मास तो वैसे भी constant रहेगा तो फिर equation आती है ये और फिर बाग में जब हम थोड़ा सा और derive करते हैं तो equation आ जाती है मेरे पास ये है। So aerial velocity of a planet about the position of the sun is always going to be constant This is a consequence of the conservation of angular momentum जैसे कि मानू मैं तुम लोग को ये वाला question दो ठीक है planet revolve कर रहा है तो मैं तुम्हें बोलो कि मानू ये जो planet है T के time में पहले A1 का area cover करता है और ऐसा previous ये question है और फिर बाद में वो T के time में A2 का area cover करता है तो मैं तुमसे पूछना चाहते हूं कि बताओ कौन सा area बढ़ा है बताओ comment section में सुब़े के 7 बजे तुम लोग उठे हो physics पढ़ने के लिए बताओ comment section में interaction रखो मुझे बताओ कौन सा area बढ़ा होगा पहले T time में A1 का area cover हुआ फिर T time में A2 का area cover हुआ तो दोनों में से कौन सा area बढ़ा है तो मैंने तुम्हें बताया ना aerial velocity सेम है aerial velocity सेम है मतलब दोनों की दोनो time intervals के लिए dA by dt की value सेम है तो अगर पहले T time में A1 का area cover हो रहा है फिर T time में A2 का area cover हो रहा है इसका एक ही मतलब है कि जो दोनों area है वो सेम है इस इस वेरी जैन्मेन है ना discussion करने में थोड़ा सा बढ़ा लगता है लेकिन question जब करते हैं तो concept अपनी उकाद दिखा देता है अब मानो अगर मैं उसी तरीके से तुम लोगों से आपर एक और question पूछू कि जो planet है sun के around revolve कर दा था तो उसने A1 का area cover किया T time में और A2 का area cover किया 10 T के time में देखना A2 का area cover किया इसने 10 T के time में तो अब मैं तुम से पूछते हूं कि यह जो दोनो areas है उसका ratio निका लो तो ज्यादा बड़ी बात नहीं होने चाहिए तुम्हारे जहन में इतनी चीज़ होने चाहिए कि दी ने बतातो दिए area velocity से मोगी तो पहले A1 का area cover हो रहा है तुम यहां पर देख लो मेरा पास आगया A1 बाइटी इस इक्वाल तो तुम लोग खुद देख लो A1 बाइटू की वाल्यों कितनी आगे मेरे पास 1 बाइट है तो यह है मेरा केपलर का दूसरा लोग तो तुम यहां पर देख पार हो What is Kepler's law about? Kepler's law हमें यह बोल रहा है कि अगर मानो मैं sun के around जो planetary motion हो रहा है अगर मैं उसको study गरूँ तो उसके motion से associated जो certain laws हैं वो क्या है? तो obviously बात है अगर मानो मैं तुमें बोलूँ कि यह जो different planets से sun के around revolve कर रहे हैं तो gravitational force is the reason, सबको पता होगा, gravitational force ही वो वज़ा है जिसकी वज़े से हम sun के around revolve करते हैं gravitational force ही वो वज़ा है जिसकी वज़े से जो moon है हमारे around revolve करता है तो यह हमारे Gaepler's law है जिसमें पहला law orbit का कैसा shape है और sun की position क्या है उसके उपर focus करता है जो second law है वो motion of the planet के उपर focus करता है और अब जो मेरे बास third law है बच्चों वो time period के उपर focus करता है what is the time period? ध्यान से देखना है, we all know what is the time period अगर कभी भी कोई भी oscillating motion हो रहा हो या फिर कोई भी circular motion हो रहा हो या फिर कोई भी periodic motion हो रहा हो तो time period होता है कि कितने time के बाद जो motion है अपने आपको repeat करेगा for example, मनो अगर मैं बोलूँ कि एक circular motion है ऐसे 2 second के बाद body ने एक circle को complete किया फिर इसने 2 second लगा है, फिर इसने 2 second लगा है, फिर इसने 2 second लगा है so what is the time period of the circle? time period of the circle is the time taken by the body to complete one circular motion this is the time period, तो अब अगर मनो मैं बोलूँ कि planet का time period क्या है तो हमारे earth का time period कितना है? 365 days मतलब क्या? कि 365 days में जो हमारा earth है, sun के around पूरा का पूरा एक चक्कर लगा लेता है हैना? because we are not talking about the rotation of the earth about its own axis we are not talking about the rotation of the earth we are talking about the rotation of the earth about the position of the sun जिसको revolution of the earth बोला जाता है हैना? so एक साल में 365 days होते हैं, what is एक साल? why 365 days? हम क्यों 370 days को नहीं बोल रहे हैं एक साल? क्योंकि 365 days is the time taken by the earth to complete one circle और one elliptical motion about the position of the sun हैना? तो अबेसी बात है, different different planets के लिए different different orbits है हैना? तो different different planets के लिए different different orbits है तो different different time period भी होगा तो तीसरा law हमें यही बताता है that what is the relationship between the time period of the time period of the planet and the radius of the orbit अब एक बच्चा यहां पर पूच सकते हैं, the radius of the orbit? what do you mean by radius of the orbit? इत्थे कोई radius of the orbit नहीं है यहां पर तो जो हमारा मानो अगर यहां पर sun है प्लानेट तो ऐसे गुम रहा है ना? तो कौन सा radius? यह radius यह radius यह radius? है ना? हन्स जैसा सफेद? या चांद जैसा सफेद? या गोभी जैसा सफेद? या प्यास जैसा सफेद? कौन सा radius? तो हम यहां पर obvious ही बात है कि because elliptical motion में जो planet है different-different position के उपर sun से different-different distance के उपर होता है तो हम यहां पर radius of the orbit को consider करते है उसकी semi-major axis कि मानो अगर यह मेरे पास ellipse है अगर यह मेरे पास इस सरीके से 10 meter है so this is going to be the semi-major axis which is going to be of 5 meter so whenever we talk about the radius of the orbit of a planet जैसे कि हम बोलते हैं कि sun हम से जिस distance के उपर है that is one astronomical unit है ना? so what is one astronomical unit? क्योंकि तुम देखो ना यहां पर अगर मेरे पास sun है तो हम तो sun से different-different distance के उपर है तो जब हम बोलते हैं कि this is the average distance between the earth and the sun तो हम basically क्या कर रहे है semi-major axis consider कर रहे है कि earth जिस तरीके से ellipse में घूम रहा है उस ellipse की semi-major axis क्या है और फिर law यह बोलता है कि time period का square is going to be directly proportional to radius of the orbit का cube मैंने तुम्हें already बता दिया radius of an elliptical orbit is the semi-major axis of the elliptical orbit so time period का square is going to be directly proportional to radius of the orbit का cube जैसे कि मानूँ मैं तुम्हें ये question दो कि भाई मेरे बास ना दो planets है पहला planet जिस elliptical orbit में घूम रहा है उसका radius of the orbit इतना है और दूसरे वाले का radius of the orbit डबल है ठीक है ना radius of the orbit भी मैं बोल सकते हूँ या फिर पूरा describe करके भी बोल सकते हूँ कि semi-major axis जो है है ना तो पहले वाले planet की अब मैं तुमसे question ये पूछ रहे हूँ कि भाई अगर इनको sun के around पूरा का पूरा एक चक्कर काटने में 12 seconds लग रहे हैं तो इस planet को कितना time लगेगा so this is simple मतलब ये तो पूरा calculated हो गया तो time period का square is directly proportional to radius of the orbit का cube तो खतम देखो t2 by t1 का square it is equal to r2 by r1 का cube अब तो मैं simple substitution करने है कर दो तो small t divided by 12 का square it is equal to हंजी it is equal to what it is equal to 2r by r का cube which is basically it अब दोनों जगा under root कर दो तो तुमारे पास आ जाएगा t by 12 it is going to be 2 under root 2 तो देखो t की वाल्यों मेरे पास कितने आगे 24 under root 2 seconds देखो इसमें कोई दिक्कत तो नहीं ये बिल्कुल calculator है जो conceptual था जो सबसे ज़्यादा conceptual था वो था हमारा law of areas ये जो law of time periods है ये तो सब जानने वाली बात है कि भई ये ऐसा होता है तो इस सरीके से calculation कर देना अब मुझे बता दो कि क्या Kepler's law clear है क्योंकि ओवेसी बात है जो major question जो हम solving करने वाले है वो हमारे 3 बजे वाले session में करने वाले but I'm hoping that the conceptual understanding जो conceptual understanding की requirement है किसी भी question को solve करने के लिए वो तुमारे अंदर आ चुकी है ये है हमारा Kepler's law चाहे मैं law of orbit की बात करूँ या फिर मैं law of areas की बात करूँ या फिर मैं law of time period की बात करूँ ठीक है अब जो हमारा बचो पहला topic आता है वो है gravitation force विकिस ऑफिसी बात है जो हमारा chapter है दाट इस gravitation तो अगर chapter है gravitation तो ये वाले discussion को तो हम लोग miss करी नहीं सकते कि दो bodies चाहे वो दो point-sized objects हो या फिर दो planets हो या फिर एक planet हो एक point particle हो दो bodies कभी भी एक दूसरे को gravity के with respect हो कैसे attract करते है तो ये जो force आते है obviously बात है दाट इस ग्राविटेशनल force कुछ ग्राविटेशनल force की properties है वो जान लो पहले qualitative discussion कर लेते हैं फिर बाद में हम लोग quantitative discussion कर लेंगे तो देखो ग्राविटेशनल force ना number one हमेशा attractive होता है और हमेशा mutual होता है ऐसा कभी भी नहीं होगा बच्चों कि तुम किसी को है ना चलो कोई तो reason है तुम्हारे पास उसको attract करने का क्योंकि मुझे तो लगते है तुम्हें वहां से बिलकुल भाव नहीं मिल रहा है मैं तुम्हें बोल रही हूं कि अगर कोई भी body किसी भी body को अगर gravitational force के साथ attract करती है जो हमेशा करेगी इसका मतलब दूसरी body के उपर भी gravitational force लग रहा है ऐसा नहीं होगा कि M1 mass जो है M2 mass को तो attract कर रहा है gravitational force है लेकिन M2 mass M1 को attract नहीं कर पा रहा है नहीं it is a mutual force it is a mutual force if one body is exerting a gravitational force on the other body then the other body is also exerting the gravitational force on the first body तो number 1 यह mutual force होगा number 2 it is always going to be attractive तुम देखो ना जैसे कि अगर बच्चों में electrostatic force की बात करूँ तो electrostatic force भी repulsive हो जाता है अगर दो positive charges हो दो negative charges हो nuclei after भी complete कर चुके हैं तो वहाँ पर भी मैंने तुम बताया था कि जो strong nuclear force है वो भी repulsive हो जाता है जब दो nucleons के बीच में जो distance है इससे छोटा हो जाता है लेकिन जो gravitational force है कटर attractive force है conservative force है मतलब अगर मानो कभी भी body gravitational force के action के अंडर move कर रही है तो उसकी mechanical energy कभी नहीं change होगी है ना तो अगर gravitational force के साथ move कर रही है जैसे मानो ये save है save के उपर gravitational force नीचे लग रहा है और ये move भी नीचे कर रहा है तो अव्यसी बात है kinetic energy बढ़ जाएगी potential energy कम हो जाएगी मानो अगर gravitation force तो नीचे लग रहा है लेकिन body gravitational force के against displacement हो कर रही है है ना तो ऐसे सिनारियो में अव्यसी बात है body की kinetic energy कम हो जाएगी potential energy बढ़ जाएगी लेकिन mechanical energy की बात करूँ mechanical energy हमेशा same रहेगी तो कभी भी body gravitational force के action के अंडर move करे तो ऐसा कभी नहीं होगा कि उसका जो mechanical energy है वो change हो रहा है तीसरी चीज़ आजाते है बचो central force है central force का मतलब क्या कि मानो अगर यह एक ऐसी body है एक ही ऐसी body है मानो अगर यह ऐसी body है और यह ऐसी body है मैं तुम्हें बोल ले हूँ कि भाई दोनों gravitational force के अबउट के वज़े से attract कर रहे हैं तो बाते कैसे attract कर रहे हैं ऐसे attract कर रहे हैं क्योंकि यह भी attraction है ऐसे attract कर रहे हैं तो तुम क्या करोगे दोनों bodies के center को consider करोगे कर लिया तो इसी line के about दोनों इंदूसरे को attract करेंगे So this is the central force हमेशा central line के about जो forces है वो act करते हैं और यह inverse square law को उबे करता है जैसे electrostatic force जिसके बारे में हम लोग इसी week पढ़ने वाले बहुती similarity तुम लोग को नजर आईगी यह वाले chapter में और electrostatics के दोनों chapters में तो inverse square law का मतलब यह है कि जो gravitational force है दो bodies के बीच में it is going to be inversely proportional to the square of the distance between them और यहीं से आ जाता है हमारे पास law of gravitation क्योंकि law of gravitation यही बोलता है कि बहुत देखो अगर मानो मेरे पास दो masses है एक mass m1 का है दूसरा mass m2 का है यहीं बोलता है कि दोनों के बीच में جो gravitational force होगा चलो समझ लिया कि वो हमेशा attractive है हमें पता लगया कि पहले वाले mass के उपर जो force लग रहा है दूसरे वाले mass के उपर जो force लग रहे से वो इस direction में है समझ आ गया कि यह वाला जो negativity है वो भी सेम होने वाला है कि अगर मानो पहले वाले बॉड़ी को अट्राक्ट कर रही है दूसरी वाली बॉड़ी दो न्यूटन से तो दूसरी वाली बॉड़ी को भी अट्राक्ट कर रही है पहले वाली बॉड़ी दो न्यूटन से ऐसा नहीं होगा जैसे कि तुम्हारे और अर्थ के बीच में भी एग ग्राविटेटेशनल फोर्स है तो ये ना समझ ना कि earth तुम्हें बड़े force के साथ attract कर रहा है, नहीं, अगर मानू earth तुम्हें 10 newton से attract कर रहा है, तो तुम भी earth वो 10 newton से ही attract कर रहे हो, तो यही mutual force होता है, है न, same magnitude का हो गया, है न, opposite direction में हो गया, because it is always attractive, अब अगर मानू मैं सिफ magnitude के उपर focus करूं, तो यहा and it should make sense, भाई, अगर मानू मैं तुम्हें बोलू कि जो neat है, जादा marks लाने से crack होता है, so it is very genuine कि जितने जादा marks, उतनी जादा probability तुम्हारे neat के exam को crack करने की, अब अगर मैं वैसी बोलू कि gravitation force होता है, जैसे electrostatic force होता है, चार्ज की वज़े से, दो uncharged body एक दूसरे को नहीं अट्राक्ट करेंगे, दो uncharged, मैंने एक charged और एक neutral नहीं गोला, दो uncharged या फिर दो neutral body एक दूसरे को कभी नहीं अट्राक्ट करेंगे, electrostatic force की वज़े से, वैसी gravitation force होता है, मास की वज़े से, तो अगर जितना बड़ा mass है, उतना ही बड़ा gravitational force हो किसी और body की उपर लगा पा थी, inverse square law, that the gravitational force between two masses is inversely proportional to the square of the distance between them, अब ये obvious ही बात है कि अगर मानों बच्चों में sign of proportionality वगेरा हटा, मतलब अगर मानों मैं collaborated version लिख दूं, तो ये collaborated version आ गया, sign of proportionality हटा दूं, तो मेरे पास एक constant of proportionality आ जाता है, इसी constant of proportionality को, history में, gravitational constant बोला गया है, this is the equation, देखो, तो ये जो तुम लोग capital G देख पा रहे हो, इसी को gravitational constant बोला गया है, what is this, this is the gravitational constant, देखिए एक बार, just one second, हाँ जी, ये क्या है, ये ही मेरे पास gravitational constant है, तो gravitational constant ना, एक universal constant है, universal constant का मतलब कि gravitational constant की जो value है, वो इसकी उपर नहीं depend करेगी, कि जो दोनों masses है, किस medium में है, it is a universal constant, ये क्या है, ये मेरे पास universal constant है, जैसे planks constant नहीं होता बच्चो, because हम लोग dual nature कर चुके है, so I can give you that example, planks constant की value हमेशा सेम रहेगी, ऐसा नहीं है कि किस medium में photoelectric effect हो रहा है, ये किस metal से photoelectric effect हो रहा है, उसके उपर depend करें, प्लांक स्कॉंस्ट की value, नहीं, उसके fixed value है, वैसे ही जो gravitational constant है, उसकी भी एक fixed value है, इस पर नहीं depend करेगा, कि जो दोनों masses है, वो sun के उपर present है, दोनों masses moon के उपर present है, earth के उपर present है, इनके बीच में पानी है, इनके बीच में शहर्द, कोई फर्क नहीं पैता, universal constant है, तो अगर मानु है, SI unit में इसकी value बताऊ, so it is 6.627, 6.6 लिख देती हूँ, into 10 raise to par, minus 11 units, क्या है इसके units and dimensions बताऊँगी, अभी focus करो discussion के उपर, that is it, हाँ जी, एक बार जरा सा देखिये, that is it, this is your law of gravitation, तो क्या direction होगी, gravitational force के, वो उसके nature पर depend करता है, magnitude हमीशा ये वाली equation से निकल आएगा, do you all understand, ये वाली equation से निकल आएगा, तो इस equation को हम लोग समझेंगे, अभी ऐसा करते हैं, units and dimensions के बार में बात कर लेते हैं, ताकि हम लोग आगेज बढ़ सके, जैसे कि मानो, अगर मैं gravitation force के unit की बात करूँ, तो भाई, force तो force है, चाहे, rupulsive force हो, attractive force हो, electrostatic force हो, spring force हो, केडा भी force हो, है ना, तो जो unit है, वो तो हमेशा newton होगा, और obviously बात है, अभी मैं जैस unit की बात कर रही हो, वो ऐसा unit है, मानते हो ना, मानते हो ना, उसी तरीके से मानो, अगर मैं dimensions की बात करूँ, तो dimensions क्या होते हैं, force के, mass multiplied by acceleration, mass का आगया, m, acceleration का आगया, lt-2, तो force के तो, इस सिनारियो में कोई दिक्कत नहीं है, gravitational force हो, electrostatic force हो, units or dimensions, यह होंगे, बात है, gravitational constant की, do you all remember, जब मैंने तुम लोग को units and dimensions कर रहा है, तो मैंने तुम्हें बोला था, कि अभी बैट के, एक और आदा घंटा देके, पूरी की पूरी physics के अंदर, जितने भी physical quantities हैं, उनके units or dimensions को study करने का कोई point नहीं है, है न, हम क्या करेंगे, जैसे जैसे हम लोग chapters में जाएंगे, बहां पर जैसे जैसे physical quantities आती जाएंगी, मैं तुम्हें units and dimensions बताती जाओंगे, है न, क्योंकि ज़रूरी थोड़ी, कि सारी के सारी students के पूरी के पूरी physics हो चुकी है, बहां पर अगर मानों मैं ये वाली equation लेके आती, बच्चे पूछते क्यों, कैसे, अब तुम क्यों कैसे पूछनी सकते, अब तुम से भी dimensions के उपर ध्यान दोगे, है न, जो ये मेरे पास gravitational constant है, फिर आगे ऐसे और भी physical quantities आएंगे, किसी के भी dimensions यादने करने हैं, बच्चों निकालने आने चाहिए, तो कभी भी तुमारे आगे question आएंगे, ग्राविटेशन constant के dimensions क्या है, एक ऐसी equation लिखो, जैसे में gravitational constant आता है, जो मेरे पास हो गया, force is equal to gravitational constant, दो mass का square, divided by distance का square, अब सबसे पहले मानो, अगर मैं unit के उपर बात करूँ, ठीक है, तो force का मैंने रख दिया Newton, ग्राविटेशन constant का निकाले हो, यहाँ पर आगया मेरे पास kg का square, यहाँ पर आगया मेटर का square, तो देखो, ग्राविटेशन constant के unit क्या आए, Newton मेटर स्क्वेर, पर kg स्क्वेर, याद थोड़ी रखोंगे मैं, मैं तो हर जगा ही units लिखोंगे, देखों, यहाँ पर भी मैंने unit से लिखे हैं, बार-बार थोड़ी, याद थोड़ी रखेंगे इसको, memory थोड़ी चेक हो रही है, solving ability चेक हो रही है, और उसी तरीके से मानो, अगर तुम्हें dimensions निकालने हो, तो ऐसे dimensions निकालो, force के आगे मेरे पास MLT-2, gravitational constant के निकालने है, है न, mass का square आगया, मेरे पास capital M का square, distance का square आगया, capital L का square, solve करो, gravitational constant मेरे पास आगया, M-1, L3, T-2, याद थोड़ी रखना है, निकाल लेनो, यह सारी चीज़े यादने की जाती, तो यह मेरे पास आगया, gravitational constant, universal constant है, मतलब no matter what, SI unit के टर्म्स में लिखोगे, तो मैं यही वाली वाल्य मिलेगी, 6.7 भी गड़ सकते हूँ, है न, whatever, so हमेशा value यही रहेगी, और dimensions हम लोगों निकाल लिए, units हम लोगों निकाल लिए, तो यह तो होगे units and dimensions, अब मानों अगर मैं concept के उपर जाओ, है न, कि यह वाली equation को apply करके दिखाओ, तो देखो, एक basic चीज तो ही आगए, मानों मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई, यहाँ पर मेरे पास 2 kg है, यहाँ पर for example 4 kg है, मैं तुम्हें बोलूँ, अगर दोनों के बीच में distance 10 meter है, तो बताओ, दोनों के बीच में gravitational force कितना है, है न, तो simple equation based होगे न, यह तो, कि दोनों के बीच में gravitational force आजाएगा, gravitational constant, पहले वाली body का जो mass है, multiplied by दूसरे वाली body का जो mass है, divided by दोनों के बीच में जो distance है, उस distance का square, है न, तो दो point masses के बीच में तो ऐसे निकालोगे, जैसे हाँ पर दो point masses के बीच में निकाला है, लेकिन मैं तुम्हें बोलूँ, हर question में न, बचो, point masses नहीं होगे, तो मानो, अगर मैं तुम्हें बोलूँ, एक planet है और एक point mass है, तो तुम्हें क्या करना है, planet के सारे-के सारे mass को center बे concentrated मान लेना है, कि मानो, अगर मैं तुम्हें बोलूँ, यह capital M mass है, और मानो, capital M to mass है, अब मैं तुम्हें बोलूँ, दोनों के बीच में gravitational force लेको, तो तुम बोलोगे कि देखो, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं आए, कि gravitational force आगए, gravitational constant, पहले वाले का mass, multiplied by दूसरे वाले का mass, लेकिन यहां पर जो distance का square आता है, यहां पर कौन सा distance ले, क्या हम यह वाला distance ले, कदाब भी नहीं, planet के mass को center के उपर concentrated मानो, मतलब यह मानो M1 यहां पर है, तो अब M1 और M2 के बीच में यह वाला distance है, यही distance इस सरीके से यहां पर denominator में जाएगा, वैसे ही मानो, अगर मैं इस सरीके से अब की बार, पहले तो दो point ले लिया, फिर एक planet एक point ले लिया, अब मानो मैं दो planet लूँ, concept हमारे situation पे नहीं depend करते, सिर्फ इतनी चीज़ याद रखो, अब के बार मानो मैं दो planet ले लूँ, तो तुमारे टीचर ने बताया नहीं, कि कभी भी इस सरीके से planet आये, shell आये, uniform rod आये, जो मर्जी आये, सारे के सारे mass को center पे concentrated मान दो, अगर gravitation force निकलना जाते हो, तो मैं यहाँ पर सारे के सारे इस mass को यहाँ पर concentrated मान लूँगे, सारे के सारे इस mass को यहाँ पर concentrated मान लूँगे, और अब देखूंगे, इन दोनों masses के बीच में कितना distance है, क्योंकि यही distance मेरे denominator में जाएगा, तो देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक आर, यहाँ से लेके यहाँ तक आर, यहाँ से लेके यहाँ तक टू आर, तो total distance मेरे पास 4 आर हो गया, बाद में तो उसे तो equation ही लगाने है, कि gravitation force between them is a gravitation constant, पहले वाले का mass multiplied by दूसरे वाले का mass, divided by दोनों के बीच में जो distance है, और यहाँ पर जो अच्छे अच्छे questions भी हैं, वो work energy theorem के उपर based है, जो हम लोगों ने last chapter किया था, उसके उपर based है, तो जिन बच्चों ने वो वाली class लगाई है, तुम्हें तो यहाँ पर कोई intellectual चीज नहीं नजर आएगी, जिन्होंने नहीं लगाई है, तो मैं फोड़ी सी दिक्कत आएगी, है ना, और जब तुम work energy power कर लोगे, बिल्कुल समझ आ जाएगी, तो यह वो है, इसलिए मैंने plan ही ऐसा बनाये कि, work energy theorem, या फिर conservation of mechanical energy, यह सब कराने के बाद मैं लेके आ रहे हूं, ग्राफिटेशन, बाद मैं लेके आ रहे हूं, electric potential and capacitance, क्योंकि इन दोनों chapters का जो base है, कुछ-कुछ topics का, जो maybe 20% या फिर 30% of the chapter बन जाते, that is the work energy theorem and the conservation of mechanical energy, अभी तक तो वो भी नहीं आ रहे है, देखो, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अब मानों मैं तुम्हें बोलों कि, भई मेरे बास ने इस सरीके से 3 मास है, ये 2 kg का मास है, ये 8 kg का मास है, इन दोनों के बीच में जो distance है ना बच्चो, इन दोनों के बीच में distance मैंने 10 meter दे दिया, अब मैं तुम्हें question ये दे रही हूं, कि 2 kg और 8 kg के बीच में, मैं कहां पर रखूँ small m मास को, such that small m मास के उपर, कोई net gravitational force ना लग रहा हूं, देखना, मैंने तुम्हें पूछा, कहां पर तीसरी body को मुझे रखना चाहिए, from the 2 kg मास, ठीक है, तो basically मैं तुमसे ये वाला distance पूछ रही हूं, तो मैंने तुमसे पूछा, कहां पर मुझे एक इस small m मास को रखना चाहिए, 2 kg के मास के से, अगर मैं चाहते हूं कि इसके उपर, कोई net gravitational force ना लग रहा हूं, तो ये कोई complicated question थोड़ी हो गया, vectors हों हम लोग already कर चुके हैं, हम लोग 3-4 chapters कर चुके हैं, मैं तुम्हें ये चीज़ बताई थी, vectors के उपर, mechanics के अल्मूस सारे chapter बेस्ट हैं, लेकिन उसके उपर, vector की complicated knowledge नहीं चाहिए होती है, basic knowledge चाहिए होती है, तुम खुद बताओ, इसके उपर net gravitational force क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि मुझे तो ये पूछा होगा है, कि 2 kg से कितने distance के उपर, मैं इस small m mass को रखूं, कि इसके उपर net gravitational force नहीं लगे, तो मेरे दिमाग में आएगा ना, क्यों नहीं लगेगा, ऐसी question करते हैं ना, बिना question करें physics होगी कैसे, तो तुम ऐसी question करोगी, क्यों नहीं लगेगा, ये जो 2 kg mass है, ये तो attract कर रहा है इसको, ये देखो 2 kg की mass ने इसको attract किया, positive negative की चक्कर में कभी मत फसना, mechanics में हमेशा diagram की help से directions देखो, उसके हिसाब से equations लिखो, जो magnitude based हैं, तो मैं देख रहे हूँ कि यार, ये जो small m mass है, इसके उपर तो लगेगा, 2 kg की वज़े से force, इस direction में लगेगा, कितने मागरेंट यूट का लगेगा, gravitation constant, 2 kg का mass, m का mass, दोनों के बीच में जो distance है, उसका square, फिर तुम बोलोगे कि यार, इसके उपर जो force है, वो तो 8 kg की वज़े से भी लग रहा है, अब खुद देखें न, इसके उपर जो force है, वो तो 8 kg की वज़े से भी लगेगा, कि ये 2 kg की वज़े से भी attract हो रहा है, 8 kg की वज़े से भी attract हो रहा है, तो 8 kg की वज़े से कितने force के साथ attract हो रहा है, देखो, ग्राविटेशन कॉंस्टेंट 8 kg का मास M का मास divided by दोनों के बीच में जो डिस्टन्स है उसका स्क्वेर तो दोनों के बीच में डिस्टन्स आया मेरे पास 10-R तुम देखो ना यह पूरा को पूरा 10 है यहां से लेके यहां तक आ रहे है तो यह मेरे पास 10-R हो गया यह आ गया अब इसमें तुम्हें सोचने की ज़र्वत थोड़ी है तुम्हें बोला तो हुआ है कि situation ऐसी होने चाहिए कि net gravitational force 0 है तो भाई अगर तुम्हार पात दो वेक्टर्स आ रहे हैं जो opposite की direction में है तो cancel out त in terms of magnitude using that diagram कि मुझे अच्छे से बता है net force 0 है मतलब left hand side में जो force का magnitude है और right hand side में जो force का magnitude है उसम होना चाहिए तो मेरे पास आ गया यह 2GM divided by small r का square it is equal to 8GM divided by 10 minus r का square है ना तो यह मेरे पास आ गया 1 by r का square it is equal to 4 divided by 10 minus r का square under root कर दो 1 by small r it is equal to 2 divided by 10 minus small r अब इसको solve कर लो so 10 minus small r is 2 times of r r की value आ जाएगे मेरे पास 3.33 meters देखे यह वाले value आगे 3.33 meters यहाँ पर कोई physics नहीं है इसके उपर मत focus करो यह तो तुम लोग फुद भी कर लोगे इसमें कोई mathematical tone नहीं लग रहे है multiplication, division, subtraction, addition यहाँ तक physics यह तुम लोग को समझाना चाहिए है ना मानों आपके बार मैं तुम लोग को बोलूँ कि भाई मेरे पास ऐसे एक square है ठीक है square की जो side है उसकी value r है अब मैं तुम्हें बोलूँ कि square के हर एक corner की उपर मैं small m mass को रख रही हूँ तो बताओ यह वाला जो small m mass है उसके उपर net force कितना लगेगा अब एक बच्चा बोल सकता है दिया आपने principle of superposition नहीं कराया principle of superposition कराने का ना मेरा कभी दिल नहीं करता बताओ principle of superposition क्या बोलता है principle of superposition बोलता है कि अगर मानो मेरे पास यह small m mass है जिसके surrounding में बहुत सारे masses है तो principle of superposition यह बोलता है कि इसकी उपर जो net force होगा वो निकालने के लिए आप individual forces निकालिए और उन individual forces को vectorically आड़ कीजिए इसके लिए हमें कोई principle की थोड़ी जरुवत है फिर हम लोगोंने kinematics में क्या मत्थे मारे है vectors में हम लोगोंने क्या मत्थे मारे है we already know this कि भाई forces को ऐसी आड़ किया जाता है हमें कोई principle की थोड़ी जरुवत है जब तक एक vector है उसके नाम पे chapter के उपर उसके nature के उपर units के उपर dimensions के उपर इन सब पर थोड़ी रिपेंट करेगा कि vector को आड़ कैसे किया जाता है इसलिए मैंने principle of superposition कराया है नहीं तो इसका मतब यह थोड़ी concept नहीं कराया है English नहीं बताई तुमें और यह लोग verbally बता दी तो तुम्हें बोला जा रहे कि इसके उपर net force लगाओ तो principle of superposition बोलता है इसके उपर net force निकालने के लिए सबसे बहले individual forces निकाल दिए और फिर बाद में उन individual forces को victorically add कर दीजे मैं बोलने हूँ यह English का term में नहीं भी बताती तो भी तुम इसको solve कर पाते तो अगर तुमसे पूछा जाए इसके उपर net force निकालो तो सबसे पहले क्या करोगे individual forces निकालोगे फिर victorically add कर दोगे तो तुम बोलोगे कि दी देखो ये वाली जो body है ये तीन bodies की वज़े से attractory है एक ये वाली body की वज़े से attractory है एक ये वाली body की वज़े से attractory है और एक ये वाली body की वज़े से attractory है तो अगर आप हमसे पूछते हैं इसके उपर net gravitational force कितना है रुको दी हम पहले individual forces तो निकाल ले कि सबसे पहले देखो इसके उपर फोर्स लग रहा है ये green वाली body की वज़े से कितने मागरेंट यूट का लग रहा है और निकालते हैं तो gravitational constant यहां पर जो body रखियो इसका mass मास भी में है यह ना gravitational constant पहले वाले का मास दूसरे वाले का मास दोनों के बीच में जो distance है उसका स्क्वेर मानों में इसको capital F मानों मैंने इसको अपने calculations को easy करने के लिए जब भी यह आएगा ना मैं उसको capital F की तरह लिखूंगे फिर यह जो मेरे बाद blue वाला mass है तुम देखो यह भी इसको इसको अट्राक्ट कर रहा है कितने magnitude के साथ gravitational constant पहले वाले का मास दूसरे वाले को मास दोनों के बीच में जो distance है उसका स्क्वेर यह भी capital F है अभी तो मैं स्थ स्टेडी कर रहे हूं और फिर बाद में मैं देख पा रहे हूं कि यह जो यलो वाला यह बसा है तो मैं पर मेर पास अगया अब टू टाइम्स अफार का स्क्वेर इस बेसिकली f बाईटू यह देखो यह f बाई-टू आ गया g m square divided by r square denominator में 2 भी आ रहा है तो इसको मैंने ऐसे लिख दिया तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ अब vectorically ID तो करना है vectorical edition is not gravitation do you all remember launch के time पे भी मैंने बूला था कि बच्चों के ना basics नहीं clear होते है vectorical edition के या फिर basics नहीं clear होते है vectors के और वो mechanics के chapters को difficult बताते है अब आपको vectorically ID तो करना है तो तीन चीज़ों को कैसे add करोगे पहले दो चीज़ों को add करो तो मानों मैं सबसे पहले इन दोनों को add कर दूँ तो इन दोनों को add कर दूँ तो मुझे अच्छे से बता है इस direction में आ जाएगा under root 2 times of f तो तुम देख पा रहे हो एक तो इस direction में आ गया मेरे पास f by 2 एक मेरे पास इस direction में आ गया under root 2 times of under root sorry एक मेरे पास इस direction में आ गया under root 2f देखो चौथा या फिर पांचवा चाप्टर है जिसमें vectors लग रहे हैं vectorical edition के basics में नहीं जाऊंगी अब basics करा के 4 chapters करवा दिए अब करो add तो ये आ गया मेरे पास net force net force की value कितनी आए net force की value आगी f by 2 plus under root 2 times of f अब f तो तुम लोग उने imaginary लिया था तो f को अच्छे से substitute कर दो तो f को सबसे पहले मैंने common ले लिया और f को फिर बाद में मैंने अच्छे से substitute कर दिया जब मैंने ऐसा कर दिया तो मेरे पास final answer आ गया बहुत अच्छा question है ये difficult थोड़ी है you cannot possibly call this question difficult because the concept of gravitation that is being applied is only equation based the rest of the question is only based on do you know how to vectorically add three vectors if you don't then you must make sure that you know how to vectorically add the vectors ये gravitation बिलकुल भी नहीं है ये vectors को add करना है तो हम लोगों ने ये किया इसके उपर net force पूचा था तो मैंने individual forces निकाले m और m दोनों के बीच में distance r m और m दोनों के बीच में distance r m और m दोनों के बीच में under root 2 times of r so if equation लगा ही तो तीनों gravitation force मेरे पास आगे तो जब मैंने gm square by r square को f की help से denote किया तो ये f आया ये f आया ये f by 2 आया अब अगर मानू मैं तुम्हें बोलूं 4, 2 और 3 को add कर दो तो पहले 2 को add करोगे ना फिर बाद में final answer दोगे तो तुमने वही किया तो मैं इन तीनों को add करना था तो तुमने पहले इन दोनों को add कर दिया तो इसी direction में आ गया under root 2 times of f तो अब इस direction में 2 vectors आ रहे हैं एक तो f by 2 और इन दोनों का result is under root 2 f तो net force आ गया मेरे पास यह f को तुमने लोगोंने describe कर दे so this gives me the answer give me one second I'll be back in not one second I'll be back in a minute just give me one minute झाल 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 तो प्लीज कंफर्म दें क्लेली ओर्ड़ीबल और फटा फट से अच्छे से आपको में दिखाई दे रही हूं क्या हम लोग हमारी आज की क्लास को रिजियूम कर सकते हैं ग्राविटेशनल फोर्स के उपर बात वो रही थी और अब हम लोग ग्राविटेशनल पोर्स से जाए को केपलर्स लो और ग्राविटेशन फोर्स बिल्कुल अच्छे से समझ आ चुका है और अब हम लोग करते हैं और हमारे नेक्स्ट टॉपिक के उपर चलते हैं बच्चों कि यह ग्राविटेशनल अक्सेलरेशन तो मैं तुम्हें यह बोल रहे हूं हम लोगों ने इतनी महन कर ली यह समझने के लिए कि force is equal to mass into acceleration कैसे निकालते हैं तो अगर हम ग्राविटेशन फोर्स इजी लग रहा है तो acceleration कैसे difficult लग सकता है तो ग्राविटेशन अक्सिलरेशन इस अच्छे से जानते हूं कि दोनों के उपर ग्राविटेशन फोर्स लगेगा देखो इसके उपर इतना ग्राविटेशन फोर्स लगा और उसी तरीके से इसके उपर भी इतना ग्राविटेशन फोर्स लगा यह तो हम लोग समझ चुके हैं अगर मास के बॉड़ी हो दोनों के बीच में डिस्टंस आ रहे है तो दोनों एक दूसरे को मूचोली अट्राक्ट करते हैं इस ग्राविटेशन फोर्स के साथ तो मैं तुमसे पोचों कि बताओ कितना acceleration produced हुआ है वन में तो तुम देखोगे कि कितना force लगा है वन के उपर divided by mass कितना है वन का तो फिर बाद में तुम्हार पास आंसर देखो तुम्हार पास आंसर कितना आ गया तुम्हार पास आंसर आ गया इतना सिर्फ डिवीजन ही तो कर रहे हैं F is equal to MA ही तो लगा रही ह हुआ है तो तुम बोलोगे कि दी दूसरे वाली बॉडी में जो acceleration produced हुआ है न it is equal to दूसरे वाली बॉडी के उपर actually में कितना force लगा है divided by दूसरे वाली बॉडी का mass कितना था तो वो वाली वाल्यू तुम्हार पास आ जाती है यह तो तुम क्या देख पार हूँ ग्रावि कि तुम हुआ तों देखा हुआ है कि तुम खुद सोचो कि अगर मैं तुम्हें बोली हूँ कि हमारे अंदर जो gravitational acceleration produced हुई वो mass of the earth के उपर depend करता है और earth के अंदर जो square जहरे मास के उपर depend करता है तो हमारा मास कितना चोता है that is the reason because हमारा मास इतना चोता है तो earth के अंदर जो acceleration आता है 0 नहीं है वो लेकिन वो इतना ज़्यादा चोता है कि हमें करता है, so this is very important to understand, हम सब के अंदर जो gravitational acceleration produce हुआ है, mass of the earth के उपर depend करता है, that is the reason चाहे तो में एक plane को नीचे गिराओ, तो मेरे mic के इस segment को नीचे गिराओ, है ना, इस mic के इस part को नीचे गिराओ, सब का same acceleration है, 9.8 meter per second square, तो हम सब के अंदर जो gravitational acceleration produce हो रहा है, earth की वज़े से वो same है, लेकिन हम सब की वज़े से earth में जो gravitational acceleration produce हो रहा है, वो अलग है, क्योंकि earth के अंदर जो gravitational acceleration produce हो रहा है, no matter how small it is, it depends on the mass of the body that is producing the acceleration, तो मेरी वज़े से जितना acceleration produce हो रहा है earth में, हैना चैतन्य की वज़े से जतना produce हो रहा होगा, प्रजुल की वज़े से, इशिका की वज़े से जतना produce हो रहा होगा, सब different है so gravitational acceleration produced in all the bodies because of the earth is same because mass of the earth is same but the gravitational acceleration produced on the earth produced on the earth, produced of the earth because of different different bodies is different यह छोटा सा हम लोग ने ऐसे discussion कर लिया तो मैं तुम्हें यह बोल रहे हूं कि क्या मैं अभी, जो हम लोगों ने discussion किया है उससे मैं तुम लोगों को यह चीज बोल दू कि भई, मानो अगर मेरे पास इस तरीके से small m mass हो, ठीक है, इस तरीके से मानो मेरे पास small m mass हो तो small m mass के r के distance के उपर मुझे अगर gravitational acceleration निकालना है है ना, तो acceleration force divided by mass होता है तो क्या मैं बोलता हूं कि यह वाले point के उपर जो gravitational acceleration आएगा, किसी भी body का it is gravitational constant, यह वाले body का mass divided by distance का square जैसे कि तुम देखो, यहाँ पर जो gravitational acceleration produced हुआ है m1 mass के r के distance के उपर जो gravitational acceleration produced हुआ है इतना produced हुआ है m2 mass से r के distance के उपर जो gravitational acceleration produced हुआ है वो इतना हुआ है तो क्या मैं एक conclusion देदूं कि मानू, अगर तुम किसी mass की वज़े से चाहे वो point mass हो या फिर वो planet का mass हो अगर तुम कभी भी किसी भी mass की वज़े से अगर r के distance की उपर gravitational acceleration निकालते हुआ तो formula यह आता है है ना तो मानू, अगर मैं एक planet की वज़े से gravitational acceleration निकालू जो main हमारा topic है तो मैं बोल दूंगे कि मैं किसी भी जगा निकाल सकते हुआ जैसे कि मानू, मैं gravitational acceleration planet की वज़े से surface की उपर निकाल सकती हुआ मैं gravitational acceleration planet की वज़े से इस तरीके से किसी external point की उपर निकाल सकती हुआ देखतो लिया कि अगर m mass की वज़े से r के distance के उपर gravitational acceleration निकाल रहे हुँ it is gravitational constant m mass divided by distance का square तो भले वो point particle का mass हो या फिर planet का mass हो जिसको मैं center के उपर concentrated मानूँगी तो मानूँ यह मैं पास planet है capital M के mass का तो सारे की सारे mass को यहाँ पर concentrated मान लिया और अब मैं यह वाले point से capital R के distance के उपर अगर gravitational acceleration निकाल रहे हो so यहाँ पर gravitational acceleration बताओ कितना बनेगा it is the gravitation constant mass of the planet divided by radius of the planet का square वैसे ही मानूँ अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि planet की वजे से न अगर मानू planet से planet के center से small r के distance के उपर इस external point के उपर gravitational acceleration में तुम से पूछ हो तो क्या दिकत की बात होगे बता तो दिया concept अभी question types ही तो होगे एक थरीके से application ही हो गए न ये तो तुम देखोगे कि दी आपने बता दिये कि चाहे mass एक जगा concentrated हो या फिर planet वाली सेनारियो में हमें एक जगा पर concentrated मानना हो हमारा concept सेम रहेगा कि हम यहाँ पर सारे के सारे mass को center के उपर concentrated मान देंगे और फिर अगर आप small r के distance के उपर gravitational acceleration निकालने को बोल रहे हैं तो वो वाली value मेरे पास कितनी आजाएगी हाँ जी ये वाले point के उपर मेरे पास gravitational acceleration की value कितनी आजाएगी it is equal to gravitational constant mass of the planet divided by कितने distance के उपर gravitational acceleration निकाल रहे हैं उसका square यही है न तो हम लोगों ने discussion करके पहली बार जो भी हम लोगों की learnings आई हैं उनको हम लोगों ने apply किया अब मानू मैं तुम्हें ये question दो और ऐसे numerical questions हैं ऐसे previous year questions हैं मानू मैं तुम्हें बोलू कि मेरे पास ने एक planet है तो मैंने तुम्हें बोला कि planet की surface के उपर gravitational acceleration gp है और planet की surface से अगर तुम capital R के distance के उपर जाओ which is the radius of the planet तो वहां पर gravitational acceleration gq है तो मैंने तुम्हें बोला यहां पर जो gravitational acceleration और यहां पर जो gravitational acceleration है उनका ratio निकालो तो मैं तुम्हें बोल लो कितना easy आजी चाप्टर है तो तुम्हें। पर नहां करना है उसे बाद में पहले । नहीं हैक्षा कि हऊगी हैं उस हम से कितने दिस्टेंश के उपर है । हुपर यह threat सेंडर आपंट के बीच मैं और सक्षाइब अगे क्योंकि इस पॉइच में इस पॉइंट के बीच में सैंडर आप दी प्लानेट के बीच में जो डिस्टिंज बही रेडियस और अब मानो अगर तुम्हें यह निकालनों कि यह वहले पॉइंट के ऊपर कितना ग्राविटेश चैनल अग्सेलियरेशन के से दिस्टन के ऊपर है तो यहां पर जो ग्राविटेशन काई जिस चैनल पुछ्पनु पर जे बीच में जो स्छोकौिटिöh MON इसका नब Das हैं जी देखिए तो यह वाली वाल्यों मेरे पास कितनी आगे जी कापिटल एप डिवाइड रफूर का स्कुएर तो भाई जब हम डिफाइन कर पारे रेश्यों निकालना हमारे लिए बड़ी बात थोड़ी होगे यह लो जी रेश्यों निकाल देंगे तो अब देखो जब म ते हुआ हमशा थी मैं फोकस करती हूं सिर्प और सिर्फ ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन देखना ये बहुति मॉट पारण टॉपिक है जो तुमारा फाक्रीटेशन चाप्टर है इस में से जो 2 सबसे इंपटेशन टॉपिक है कि एक काल गय क्राविटेशल अक्सिलरेशन दोनों बहुत ईजी है एक हमारा force divided by mass के उपर based है दूसरा हमारा work energy theorem और conservation of mechanical energy पर based है ट्रिक्स भी बताने वाली हो मैं तुम रों को ठेक है यहां पर तो कोई ट्क की जरुवत ही नहीं है ठेक है तो अब भी मैं तुमें बोलना चाते हूं कि मानों अपकी बार में अपने पूरे के पूरे discussion को सिफ इसके उपर focus कर दो what is the gravitational acceleration at the surface of the planet सारे discussion को यही से center कर दो at the surface of the planet तो बच्चा जी मैं तुमें सिफ यह बोल ले हूं हजार scenarios है तो मैं अब तक पता लग जाना चाहिए कि तुमारी teacher बार बारी ही same statement बोलती है हजार scenarios है, हजार concepts नहीं है तो भाड में जाए वो हजार scenarios के conclusions अगर हम लोगों को initial point से solution तक जाना आते है कि अगर आप हमें बोल रहे हैं कि यह वाले point के उपर कितना gravitation acceleration है surface के उपर तो मानू यह planet है, जिसका mass है m, जिसका radius है r है ना, तो अगर आप इस point के उपर gravitational acceleration पूछ रहे हैं तो मैं सारे की सारे mass of the planet को center के उपर concentrated मानूँगी और फिर देखूंगी कितने distance के उपर actually मैं मुझसे acceleration पूछा जा रहा है तो मेरे पास आ जाएगा कि यह मेरे पास इस तरीके से फॉर्मूला आ रहे है तो मैं तुम्हें बोलू इसको और तरीके से लिखा जा सकता है जैसे कि मानू मैं तुम्हें बोलू कि यार तुम ऐसा करो इसको density की terms में लिखो भाई मन का मौ जी, educator तो जी, कुछ हमें पूछ सकता है कि अभी तो तुम लोग gravitational acceleration को लिख रहे हैं ती terms of the mass of the planet मानू मैं तुम्हें बोलू कि density of the planet की terms में लिख दो तो अब तुम्हेरे दिमाग भी यह नहीं आना चीए कि दी यह formula याद रख लेंगे नो बिल्कुल भी नहीं gravitational acceleration of the planet को किस तरीके से density of the planet by volume of the planet अब mass of the planet यहाँ पर मानू capital M है volume of the planet मेरे पास ही आगया sphere का volume यह होता है है ना अब substitute कर दो खतम कहाने एक थार आजा एक थिरा ने दोनों मर के खतम कहाने देखो what is the mass of the planet mass of the planet मेरे पास आगया density of the planet multiplied by 4 by 3 by capital R cube अब आपको उसको यहाँ पर substitute करने और answer आजाएगा never memorize this never memorize this तो अब तो अगर निकाल लो तो तो मेरे पास आजाते है gravitational acceleration on the surface is this multiplied by this देखो तो यह वाली value मेरे पास कितनी आगे यह वाली value आगे मेरे पास 4 by 3 4 by 3 by capital G rho capital R तो तुम देख पारे हो कि जब तुम mass की terms में लिख रहे हो यहाँ पर यह conclusion आता है लेकिन मत याद रखो जाए conclusion यहाँ पर conclusion यह आता है कि भई जब तुम mass की terms में लिखो तब तो जो gravitational acceleration है it is inversely proportional मतलब जो gravitational acceleration surface के उपर है it is inversely proportional to radius of the planet का square लेकिन जब तुम density की terms में लिखो तो तुम्हार पास आ जाता है gravitational acceleration जो surface के उपर है it is directly proportional to radius का square इसके उपर previous यह question है तो मानो अगर मैं तुम्हें यह question दे देती कि भाई मेरे पाद दो planets है इसके radius की वालू है R इसके radius की वालू है 3R इसका mass है M इसका mass है 2M अगर यहां पर gravitational acceleration G1 है यहां पर G2 है तो दोनों का ratio निकालो पिटे मूँ यह तुमसे solve नहीं होता यहां पर gravitational acceleration आ गया gravitational constant planet का mass divided by planet के radius का square यहां पर gravitational constant gravitational acceleration आ जाता gravitational constant mass of the planet divided by यहां पर जो radius of the planet है उसका square जब मैं निकाल सकते हैं तो divide करना बड़ी बात थोड़ी है so what I am saying is this is the gravitational acceleration in the terms of the mass of the planet and this is the gravitational acceleration in the terms of the density of the planet भूल जाओ density of the planet निकाल देना माननो मैं तुम्हें यह question दूँ कि मेरे पास ना दो planets है दोनों planets की density सेम है तो अगर पहले वाले radius की value आ रहे है ऐसा एक previous यह question है और यह वाले planet के radius की value 2R है तो अगर इसकी surface की उपर gravitational acceleration इतना है और इसकी surface की उपर gravitational acceleration इतना है तो मैं इसका ratio पूछ रहे हूँ तो number one point number one step क्या होना चाहिए कि यहाँ से शुरू करो कि gravitational acceleration surface की उपर इतना होता है इसको लिको density multiplied by volume तो तुमारे पास खुद के पास आ जाएगा कि भई जो gravitational acceleration surface की उपर होता है इत इस directly proportional to the density multiplied by the radius तो अब अगर आप हम लोगों को यहाँ पर यह भी बोल रहे हैं कि दोनों की density भी same है तो मैं बोल सकते हूँ कि gravitational acceleration जो surface की उपर होगा इत इस directly proportional to the radius so g1 by g2 it is going to be given by r1 by r2 पहले वाले का radius है capital R दूसरे वाले का radius है two times of capital R value आगी 1 by 2 density देखो ना डिफरेंट भी हो सकते थी जैसे कि मास की टॉण्स में लिखों तो मेर बाद यह ratio आता है density की टॉण्स में लिखों तो यह ratio आता है यह देखो good question ऐसे ही आपके previous year questions है ये तो ये अभी हम लोगोंने बहुत अलग-अलग तरीके से discuss करके gravitational acceleration को हम लोगोंने लिखना सिखा है हैना gravitational acceleration की सबसे पहले conceptual understanding ली है कि कैसे gravitational acceleration एक body का उसी के mass के उपर नहीडिपेंड करता कैसे gravitational acceleration एक body का उसी के मास पर नहीं depend करता तो हमारा gravitational acceleration जो earth की वज़े से हमारे mass पर depend ही नहीं कर रहा है, mass of the earth के उपर depend कर रहा है, तो फिर बाद में हम लोग आगे कि ठीक है यार, एक planet की वज़े से उसकी surface के उपर gravitational acceleration, external point के उपर gravitational acceleration कैसे निकाला जाता है उस gravitational acceleration को हम लोगोंने mass of the planet की terms में भी लिखा, हम लोगोंने density of the planet की terms में भी लिखा, अब ऐसा करते हैं, अब देखते हैं gravitational acceleration कैसे height के उपर depend करता है, कैसे depth के उपर depend करता है, और किस तरीके से बच्चों ये latitude के उपर depend करता है, ये वैसे तो तुमारे reduced syllabus में है है ना, तो इसको हम लोग ऐसा करेंगे, इसको हम लोग last के लिए रखेंगे अगर time बचेगा तो करा दूँगे अगर time नहीं बचेगा, तो deleted topics हो में वैसे भी नहीं करवा रहे हैं so this is in your deleted topics जो तुमारे rationalized syllabus है जो हमारे major और actually में जिनके उपर questions भी आते हैं वो ये है, कि कैसे gravitational acceleration की value depth के उपर depend करती है, और height पर depend करती है तो देखो बचेओ अगर मैं height की बात खरूँ तो height के उपर तो कोई दिक्कत होने नी चीए height के उपर थोड़ी कोई दिक्कत होने चीए तो the examiner is only trying to play chess with you you already know how to calculate the gravitational acceleration because of a planet at the surface and at the external point तो मैं बोलोगे तो क्या बड़ी बात होगे ये मेरा planet है planet के सारे की सारे मास्कों मैं हाँ पर concentrated मान लूँगे और फिर देखोंगे कितने distance के उपर मुझे gravitational acceleration पूछा दार है इसको मानू मैंने small r ले लिया तो मैं बोलूँगे कि इस point के उपर जो gravitational acceleration है it is gravitational constant, mass of the planet और इस center of the planet से कितने distance के उपर तुम gravitational acceleration निकाल लियो उसका square अब तो मैं यहाँ पर सिब substitute ही तो करना है what is small r capital R plus H ये आगया मेरे पास देखो एक बार, ये मेरे पास आगया capital R plus H खतम तो अगर मानों मैं surface के उपर gravitational acceleration लिकूं तो surface के उपर इतना आता H height के उपर इतना आ रहे तो अब जब तुम इन दोनों को divide कर दोगे ध्यान देजेगा, अब जब तुम इन दोनों को divide कर दोगे, divide both of them तो तुमारे पास आजाएगा gravitational acceleration at H height is the gravitational acceleration on the surface multiplied by capital R by capital R plus H का square देखिए एक बार this you get देख्लो एक बार, this you get सिर्फ divide कर रहे हैं तो तुम्हेरे पास ये वाली equation आजाती है तो याद रखने वाली बात थोड़ी है भूल जाओ equation को जब तुम्हें H के height के उपर लिखना आ रहे है surface के उपर लिखना आ रहे है तो वहाँ पर कर लेना divide you get this equation और उसी तरीके से जब हम लोग यहाँ पर अगर विकिस तुम लोगों ने मुझे 2 और आदे घंटे दिये हैं तो mathematical जो derivation है जिसमें कोई concept नहीं लग रहा है जो तुमारे syllabus से associated उसको में skip करा सकती हूँ तो उसी तरीके से यह वाली जो equation है modify हो जाती है जब small h की जो height की वालू है मानो अगर radius of the earth से बहुत जादा छोटी कि जब यह height की वालू क्योंकि देखो अगर मानो मैं radius of the earth की बात करो तो radius of the earth होता है मेरे पास 6400 km तो मानो अगर मैं कैसे height की वात करूँ जो मानो 600 km है या फिर 10 km है 20 km है तो ऐसे जब height की वालू बहुत छोटी होती है तो यह वाली equation इस तरीके से modify होती है जी हाँ आप इस equation को याद रखेंगे this is the formula that all of you get so this is the equation that you will use कब दोनों equations का इस्तमाल करोगे इस equation का इस्तमाल करोगे जब h और r comparable हो इसको English में ऐसे बोला जाता है h और r comparable है इसका मतलब height की value radius of the earth से या फिर radius of the planet से बहुत ज़्यादा छोटी नहीं है लेकिन मानो जब h और r comparable नहीं है comparable नहीं है इसका मतलब क्या कि जब height की value बहुत ज़्यादा छूटी है तो तुम ये वाल equation का इस्तमाल करोगे देखो है ना तो अभी मानो मैं तुम लोगो इसके उपर question कराऊ क्योंकि ultimately बात तो सारी question की उपर आ जाती है जैसे कि मानो मैं तुमें ये बोलू कि body का जो weight है surface के उपर इतना है तो body का weight कितना होगा 8 capital R की height के उपर always draw the diagram क्योंकि ये जो बच्चों हमारा topic है ना ये diagrams में equation तो हम लोग सिफ लिखने के लिए लिख रहे है तो तुमें बोला हुआ है ध्यान से देखेगा कि मानो अगर मैं for example इसको अपना planet मानो है तो तुमें क्या बोला हुआ surface के उपर weight W है मतलब W is the mass of the body multiplied by the gravitational acceleration on the surface तो तुमसे पूचा हुआ कितना weight होगा 8 R की height के उपर so this is going to be given by mass multiplied by यहाँ पर जो gravitational acceleration है तो तुम देखो यहाँ पर gravitational acceleration मानो GS है तुमसे पूचा हुआ यह वाली height के उपर देखना यह वाली height के उपर यह वाले point के उपर weight बताओ तो मैंने क्या किया मैंने question को diagram में convert कर दिया कि मुझे पूचा हुआ कि अगर surface के उपर जो weight है अगर उसकी value W है तो weight of the body यह वाले point के उपर कितना हुआ तो मैं तुम्हें बोल लियो अगर मनो मैं सिब यह देख लेते हूँ यहाँ पर gravitational acceleration कितना है I'll be able to calculate because I can say that the weight of the body is going to be directly proportional to the gravitational acceleration at that point तो अगर मैं gravitational acceleration इस point पर निकाल लेती हूँ तो दुविदा है मेरी कम हो जाएंगे तो निकालो इस point पर gravitational acceleration भाई निकालो इस point पर gravitational acceleration तो तुम खुद देखो कि यह center of the planet से कितना distance के उपर है center of the planet से यह इतने distance के उपर है तो अगर center of the planet से यह इस distance के उपर है तो बताओ यहां पर gravitational acceleration कितना हैगा gravitational constant, mass of the planet divided by 9 capital R का square तो तुम अगर अच्छे से देख पार हो तो यह वाली वाली हो मेरे पास इतनी आ जाती है So what is this? This is the gravitational acceleration of the surface तुम खुद देखो ना चलो मानो अगर तुमें इतना दिमाग लगाना नहीं पसंद इतना आ गया ना That is it तो तुम लिख तो कि भाई जो weight surface के उपर है divided by weight जो height के उपर है It is gravitational acceleration जो surface के उपर है divided by gravitational acceleration जो height के उपर है करो substitute इतने easy questions है अगर मानो तैसे कि नीट को क्राक करने के लिए भी बेसिक दिमाग चाहिए होता है मतलब is your mind able to think इतना साभी यह वो वाले questions है वोई intellectually challenging बाते नहीं सीधी सीधी multiplication division ratios निकल रहे है तो अगर इस point पर weight देखे इस point पर weight पूछा जाए तो तुम obviously बात है यहां पर gravitational acceleration और यहां पर gravitational acceleration को compare करोगे तो यहां पर जो weight है divided by यहां पर जो weight है इस यहां पर जो gravitational acceleration है इस ऐसे point के उपर gravitation निकालना आराम से तीन-चार बार कर चुके हम लोग इसी क्लास में जबकि यह questions और जबकि यह major question प्राक्टिस भी नहीं हो रही है despite the fact already में इतने questions करवा रहे हैं तुम लोग को substitute देखिए substitute तो surface के उपर weight की value डब्ली बताई हुई है gravitational acceleration surface के उपर इतना होता है यह जिस point के उपर weight मुझे निकालना है वहां पर gravitational acceleration इतना है यह वाली value आगे 81 by 1 तो तुम देख लो weight की value जो height के उपर आती है उसकी value हो गए इतने तो मुझे न यह सारी equations लिखने नहीं बसा जैसे कि जो बच्चे मुझे paint platform के उपर भी पड़े हैं उनको यह अच्छे से बताए हम verbally कर लो इतना फाल तुम्हें equation में क्यों लजना है तुम देखो जब तुम यहां से लेके यहां तक जा रहे हो gravitational acceleration 81 के factor से decrease हुआ है तो weight भी 81 के factor से decrease हुआ होगा हम ऐसे नहीं solve करते this is not, this is never my way of solving conceptually चलो कि भाई जब तुम यहां से लेके यहां तक आ रहे हो तो अगर gravitational acceleration 81 के factor से decrease हो रहा है तो यह obvious सी बात है कि जो weight है वो भी 81 के factor से decrease हुआ होगा तो अगर यहां पर W है तो यहां पर W by 81 है है नो वैसे मानू मैं अपके बार तुम लोगों को यहां पर यह बोलू कि भाई, at what height of the body at what height a body must be taken from the surface of the planet ताकि उसका जो gravitational acceleration है 1% से decrease कर जाए मानो मैंने तुम लोगों को यह question दे दिया कि मैंने तुम्हें क्या बोला कि कितनी height पे हम लोगों को जाना चाहिए such that gravitational acceleration 1% से decrease कर जाए तो बहुत छोटा decrease है ना यह तुम देखो ना यह कितना जादा छोटा decrease है कि अगर gravitational acceleration में मतलब मैं यहां पर for example this was the planet तो मैं यहां पर मानो small m मास को यहां से लेके ऐसे h की height पर यहां पर ले गई तो जरूर से h और r नहीं होगा तब ही तो इतना कम चेंज आ रहा है gravitational acceleration में so that is it अब तुम्हें बोला गया अगर gravitational acceleration 1% से decrease करता है तो अब यह तुम्हारी understanding numbers वाली होगी इसमें physics नहीं है मतलब अगर मानो पहले gravitational acceleration इतना था 1% से decrease कर गया इसका मतलब अब वो इतना है यही होता है ना इसका मतलब कि जो पहले तुम्हारे पास 100% था अब वो तुम्हारे पास 99% है इसका मतलब अगर मानो मैं gravitational acceleration surface की उपर g लेती हूँ इसका मतलब जो gravitational h की height की उपर है 1% से कम हो गया मतलब 99% बचा है यही होता है 99% यही होता है ना 99% substitute ही तो करना है बोलो कौनसी physics difficult है इसमें कौनसी physics difficult है इसमें कौनसी physics difficult है सिफ मार्ट सोरी है बता रहे हो कि अगर तुम यहां से लेकर यहां तक जा रहे हो gravitational acceleration या फिर weight अगर 1% से degrees हो रहा है मतलब अगर यहां पर 100% है यहां पर 99% है है ना तो अगर यहां पर g है तो यहां पर 99% of g है खतम अब substitute कर दो और answer आ जाएगा तो तुमारे पास आगया 99 by 100 times of g it is equal to g multiplied by 1 minus 2h by r तो तुमारे पास आगया कितना 1 minus 2h by r it is equal to 99 by 100 तो तुमारे पास आगया 2h by r it is equal to 1 by 100 तो अब अगर तुम इसको solve करो तो r की value sorry h की value मेरे बास कितने आ जाती है h की value आ जाती है capital R by 200 this gives you the answer देखो is this you just had to decode what does this mean question practice हम खूब करने वाले 3 बजे वाले session में concepts की उपर देहन दो concepts की उपर देहन दो questions हो आ जाएंगे तुमें कि कैसे चीजें कितनी genuine है तुम से पूछा जाएं कि भाई कितना weight होगा किसी भी height के उपर तो किसी भी point के उपर weight होगा it is mass multiplied by उस point पर कितना gravitational acceleration है तो मुझे सिर्फ इतनी height के उपर gravitational acceleration निकालना आना चाहिए था जो हम लोगों ने class में let us see कितनी बार किया है एक दो तीन चार चार बार कर लिया this is only calculation mathematics की वज़े से तुम एक topic को difficult नहीं बोल सकते है और क्या ही mathematics है ऐसे भी mathematics नहीं है कि मैं तुम लोगों को ये बोल सकूँ कि यहां पर कोई mathematical tool लग रहा है mathematics भी simple multiplication, division, addition, subtraction है मनो अगर मैं तुम लोगों को यहां पर एक और question दूँ कि भाई बताओ कौन सी height के उपर जान से देखना मनो मैं तुम से पूछूँ कि भाई कौन सी height के उपर जो gravitational acceleration है न वो surface के gravitational acceleration से one-fourth हो जाएगा वाह क्या बात है draw the diagram if you are not able to visualize कि तुम्हें बोला हुए अगर मानो surface के उपर जो gravitational acceleration अगर उसके value g है तो तुम से कोई height पूछूँ है height कैसे? surface से height पूछूँ है जहां पर यह जो gravitational acceleration है one-fourth हो जाएगा again and again 10 बार repetition हो गया होगा एक प्लानेट की वजे से surface या external point के उपर gravitational acceleration कैसे निकाला जाता है if you still feel the need that I should repeat it means you are not paying attention या फिर बिलकुल बीच में जैसे निए एकदम से आम टपकता है वैसे क्लास के बीच में टपके हूँ देखो I should be able to define it क्योंकि अगर मैं define कर पारे हूँ तो relate तो मैं करी पाऊँगी कि भाई देखो अगर मानू for example यह capital R के distance के उपर है और मानू मैं तुम्हें बोलू हूँ यह small R के distance के उपर है तो मानू इसको मैं पहला पॉइंट मान लो इसको मैं तूसरा पॉइंट पान लो तो भाई पहले पॉइंट के उपर जो ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन है विच इस उन दी सर्फेस उसकी वाल्यों आगे मेर पास इतनी कभी भी relate करना है तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना पड़ेगा define करना पड़ेगा करू define दो ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन को compare करने को बोला जाए दोनों जग़े ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन को 10 बार repeat कर चुकी हुँ है और जो दूसरे पॉइंट के उपर ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन होगा वो हो जाएगा ग्राविटेशनल कॉंसेंट मास अप दी प्लानेट सेंटर से कितना डिस्टेंज है उसका स्क्वेर कर तो divide तो मैं बोला हुआ है कि ये वाली जो value है इस ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन अंदी सर्फेस डिवाइड़ बाई फूर यह आपके क्वेशन में दिया हुआ है मैं खुद के मनजे तोड़ी लिख रही हूँ यह क्वेशन में दिया हुआ है तो मैंने लिखा कि इस पॉइंट के ऊपर जो ग्राविटेशन है ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन है सर्फेस की ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन से बन पूर्थ है तो मुझे सर्फेस का ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन पता है तो उसका अगर में 1 फोर्थ कर दू तो यह आ जाते है निकाल लो अभी तो तुम्हार पास आगया 1 by small r का square it is equal to 1 divided by 4 by capital r का square under root कर दो 1 by small r it is 1 यह small r की value आ गई है है नो यह देखो same concept तीन अलग-अलग question से करवा दिया so now you must understand की देखो हम लोगों ने भले अंगिनत question कर ले और obviously बात है question में तुम लोग confidence और आएगा जब practice session आएगा मैं तुम्हें यह बोल रही हो मैंने इतने question करवाए है मैंने question का nature change किया है हमारे concept तो नहीं बढ़ ला अगर यह planet है m mass का r का radius है तो surface के उपर gravitational acceleration ऐसे लिखा जाता है और अगर मानो ऐसे external point के उपर gravitational acceleration की बात करो तो ऐसे लिखा जाता है तो यह तो हो गया gravitational acceleration के ऐसे h की height पर वेरी करता है अब अगर मानो में d की depth के उपर बताऊं तो अगर इनको यह derivation नहीं कर रहे हैं यहां पर जो मेरे पास formula आता है यह वाले formula से काफी ज़्यादा similar है जैसे यहां पर मेरे पास formula यह वाला नहीं आया था किते गया यह formula नहीं आया था यहां पर h height थी यहां पर d depth होगी कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भई यह मेरे पास एक planet है जिसका mass है capital M, radius है capital R मैं तुम्हें बोलूँ कि भई d की depth के उपर जाओ और फिर gravitational acceleration लिखो तो चाहे h और d comparable हो या फिर h और d ना comparable हो यहां पर जो मेरे पास formula आता है this is my formula this is the formula that we get और इनकेस मानो अगर मुझे तुम्हें ट्रिक भी बताने हुँ because यह जो formula है थोड़ा सा conceptually आता है so we don't have to derive it but we need to talk about the concept तुम्हें अगर d की depth के उपर gravitational acceleration पूछा जाए ना तो यह अंदर जो छोटे वाला गोला है इसका mass निकालो अब अब ओविसी बात है अगर यह capital R है और यह d है तो यह जो मेरे पास छोटे वाला स्फियर आ रहा है इसका mass निकालो मानूस का mass है m1 इसका radius आ गया मेरे पास capital R minus D तो gravitational acceleration आ जाएगा gravitational constant इसका जो mass है divided by इसके जो radius का square है तब डिराइब करके है पुडबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबU करके यह आता है So this is the trick that Instead of calculating gravitational acceleration due to this full planet at d depth calculate the gravity gravitational acceleration on the surface of this low sacrificed sphere कि the mass mass is small r I hours if I made small M है तो यहांपर gravitational acceleration होगा it is gravitational constant मास ऑफ दी छोटु आला प्लानेट डिवाइड़ बाइड़ रेडिस ऑफ दी छोटु आले प्लानेट का स्कुरे इस इस दी कंसेप्ट जैसे कि देखो हम लोग यहां पर एक क्वेशन करते हैं मानो मैं तुम्हें पूछूँ कि भाई ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन सर्फेस की उपर इतना है तो बताओ ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन कितनी डेप्थ के उपर इतना हो जाएगा CONCEPTUMIN तुम्हें पता दी ये देको purely numerical based question है कि जो ग्राविटेशनल अक्सिलरेशन LK depth की ऊपर है इतना सर्फेस की ऊपर है multiplied by 1-D by R आपको substitute इतो करना है हाँ जी तुम्हें यहां पर substitute करना है कि इसको तुम यहां पर substitute कर दो और answer आ जाएगा तो तुम्हारे पास क्या आ गय कितना GS by 4 is equal to GS 1 minus D by R तो मेरे पास आ गय 1 by 4 is equal to 1 minus D by R तो तुम्हारे पास आ गय D by R is equal to 3 by 4 तो तुम्हारे पास आ गया D की value 3 capital R by 4 देखो देख पारे हो ना, यह आ गया, मानू, तो मैं तुम लोग को यहां पर यह बता रही थी, क्या बता रही थी, मैं तुम्हें यह बता रही थी, कि कभी-कभी चीजों को mathematically देखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन conceptually जब हम लोग देखे ना, तो जादा बेटर रहता ह जैसे कि देखो, अगर मानों मैं तुम्हें बोलूं कि ग्राविटेशनल अक्सिलिरेशन की वाल्यों डी की डेप्थ के ऊपर कैसे डिपेंड करती है तो मैंने तुम्हें क्या टिक बताई कि वो डी की डेप्थ के बाद ने एक छोटा सा स्फियर बन रहा है तो इस छोटे से स्फियर की सर्फिस की उपर ही आ रहा है वो वाला पॉइंट जिसके उपर तुम्हें ग्राविटेशनल अक्सिलिरेशन निकाल रहे हो तो व्त इस इस इकोल तो ग्राविटेशनल चॉन्स्टंट multiplied by mass of छोटु वाला स्फियर divided by the radius of छोटु वाला स्फियर Do you understand this? I don't think you all understand this इसका मतलब मैं तुम्हें ये बोल रहे हूं कि अगर मनों में इसको थोड़ा सा न यहां पर यार क्लास लंबे खिर जाएगी मैं फलतों के छोटी छोटी चीजों में जा रहे हूं छोट दो मैं इसको न वर्बली बताते हूं तो मैं तुम्हें ये बोल रहे हूं कि इस equation को देखो जैसे तुम लोग depth को बढ़ा रहे हूं जैसे कि इस आप यही से बता सकते हूं देखो ना this is r-d by r what is r-d r-d वाओ ये देखो same चीज जो मैं तुम लोग को जिस तरीके से बताना चाते थी वो मैं इसी equation से बता रहे हूं कि जो gravitational acceleration जो d की depth के उपर है it is directly proportional to r-d what is r-d distance from the center देख पा रहे हो कि gravitational acceleration जो d की depth के उपर है मतलब किसी भी internal point के उपर जो gravitational acceleration है it is directly proportional to the distance from the center distance from the center जैसे कि मानू मैं तुम्हें बोलूँ ये वाला question देख न जैसे कि मानू मैं तुम्हें न ये बोलूँ कि भाई ये बताओ capital r-d 3 की depth के उपर कितना gravitational acceleration है तो मैं बोलूँगी center से तो इतना distance है center से इतना distance है इसका मतलब जो gravitational इस point के उपर gravitational acceleration इस point के उपर होगा वो surface का इतना होगा जहन से सुनो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई ये जो depth है उसकी वालू capital r by 10 है मतलब center से जो distance है वो 9 capital r by 10 है है ना तो इसका मतलब जो यहाँ पर gravitational acceleration होगा वो 9 divided by 10 times ही gravitational acceleration on the surface होगा जैसे कि तुम लोगों ने यहाँ पर पतानी notice यही मैं बता रही थे जैसे पतानी तुम लोगों ने यहाँ पर notice किया हो या फिर नहीं किया हो तो मानों यह मैं इसको ना एक diagram में convert करो यही होती है चीजे डाइग्राम से ही समझाती है कि इन्हों ने बोला कौन से depth के उपर gravitational acceleration surface का one-fourth हो जाएगा तो मुझे पता लग गया वो one-fourth होगा यह बाले distance के उपर यह मैं बताना चाहरी थी very glad that I found another way of explaining this let me give you one more question क्योंकि जो बच्चे ऐसे conceptually नहीं करते न उनको कभी यह चीज रेलाइज नहीं होती और अगर तुम लोगे रेलाइज हो चुकी है तो D depth के उपर gravitational acceleration निकालने के लिए तुम्हारा column नहीं चलेगा equation में जैसे कि मानू मैं तुमसे पोच्छों कि यह मेरे बास इस तरीके से surface है है ना दो questions मैं तुमसे यहां पर पूछते हूं to make sure that you understand what I am trying to say let me give you two questions ताकि तुम्हें पता लगे कि आगे से gravitational acceleration निकालने के लिए पेन ना चले वही trick में तुम लोगो यहां पर बता रही थे यह देखो यहां पर मैं तुम लोगो वही trick बता रही थे कि मानू मैं तुम्हें बोलूं कि भाई बताओ कौनसी depth के उपर मैंने तुमसे पूचा कि भाई कौनसी depth के उपर जो gravitational acceleration है वो g by 5 आएगा if obvious ही बात है j is the gravitational acceleration on the surface और दूसरा मैं तुमसे पूचती हूँ कि भाई बताओ 2 capital R by 3 के depth के उपर यह जो point है यहां पर gravitational acceleration कितना है दो question मैंने तुमसे पूचे तो मैं तुम्हें क्या बोल रहे हूँ यह होता है concept को सामशन कि मैंने तुम्हें बता तो दिया बच्चों कि कभी भी कोई भी internal point हो so we already had a discussion on it कि कोई भी internal point हो तो internal point के उपर देखना कोई भी internal point हो उस internal point के उपर जो gravitational acceleration है it is going to be directly proportional to the distance तो मैं तुम्हें बोल दो कि भाई अगर यहां पर gravitational acceleration 1 by 5th है इसका मतलब यह वाली वाल्य आगे 4 r by 5 लगी equation नहीं लगी यह बता रही थी मतुमे now I am hoping that now it is crystal fear और अगर आप मुझसे पूछते हैं कि इतने ड़्ट के उपर gravitational acceleration कितना है तो इसका मतलब मुझे समझ आ रहे है ना center से जो distance है capital r by 3 है तो center से distance capital r by 3 है तो gravitational acceleration भी होगा surface का gravitational acceleration divided by 3 लगे कोई equation कोई equation नहीं लगी यह होता है physics this is how you do mechanics this is how you are not cramming the equations you are understanding the equation कि भली इसकी derivation नहीं कराई मैंने तुमें लेकिन देखो तुम्हें पूरा essence पता लग गया क्योंकि हम लोगो ने equation के उपर बात की equation क्या signify करता है समझे हाँ जी क्या तुम लोग को यह समझ आगे तो मानो अगर मुझे इसको conclusion की format में लिखना हो तो बच्चों क्या मैं यह लिख दू इस तरीके से कि भाई if the distance किसी भी internal point के लिए देखो conclusion लिख रही हो कि हम लोगो ने अभी जो conclusion लिया है कि कोई भी अगर internal point हो तो मानो अगर distance from the center अगर मानो distance from the center capital R by N हो तो gravitational acceleration at that point भी क्या होगा gravitational acceleration of the surface divided by N यहाँ पर G by 5 था मतलब distance from the center capital R by 5 है यहाँ पर distance from the center capital R by 3 है तो gravitational acceleration G by 3 है ठीक है जी यह देखिए तो अभी मैं तुम्हें बोल लिए मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँग यार इसको ना एक graph में substitute कर दो तो कर दो graph में अगर मैं तुम्हें बोलूँँग इसको बांद दो तो बांद दो कि भई जैसे जैसे distance center से बढ़ता जा रहा है gravitational acceleration पहले तो बढ़ता जा रहा है है ना देखा ना हम लोग उने gravitational acceleration internal point के उपर it is directly proportional to the distance from the center है ना surface के उपर आके वो maximum हो गया कि surface के उपर जो gravitational acceleration है उसकी value मेर पास इतनी आ गई और फिर बाद में distance के square के साथ fall करता है तो rectangular hyperbola देखो gravitational acceleration external point के उपर ऐसे वेरी करता है so this we get the graph that for internal point it is directly proportional to the distance for external point it is inversely proportional to the square of the distance और question solving इस तोपिक के उपर हम लोग उने जरुवत से जादा time दे दिया ठीक है यह देखो practice session नहीं है फिर भी 6 question कर लिए we should not be doing that this is very irresponsible let us make sure that we don't do this again but I am hoping that the concept is clear क्योंकि अगर इतने question में यही वाली class में करा रहे हूं then what is the point of taking a practice session थोड़ा सा हम लोग बहे गए गए आओ अभी थोड़ा सा नहीं बहते हैं और आगे बढ़ते हैं एं टो यह हो गया हमारा gravitational acceleration ठीक है फिर आ जाता है मेरे पास gravitational intensity जयनसे देखेका फिर मेरे पास आ जाता है gravitational intensity तो gravitational intensity, हम लोग इसिकले एक mass की वज़े से निकालते हैं जैसे अब भी हम लोग gravitational acceleration एक mass की वज़े से निकाल रहे थे ठीक है कि gravitational acceleration एक mass की वज़े से r के distance की उपर इतना आएगा वैसे gravitational intensity होती है कि gravitational intensity एक mass की वज़े से r के distance की उपर कितना आएगा तो तुम्हें क्या करना है तुम यहाँ पर सिफ assume कर लो देखना तुम assume कर लो कि यहाँ पर 1 kg का mass है और देखलो उसके उपर कितने magnitude का force लगेगा किस direction में force लगेगा वही हो जाएगा इस point के उपर gravitational intensity की direction और magnitude जैसे कि मानू येस, very similar to the electric field बस electric field को हम लोग बहुत ही जादे extensive nature में पढ़ते हैं बहुत ही elaborate करके पढ़ते हैं यह बल्कुल छोटा सा topic है कि अगर तुमसे पूछा जाए कि M mass की वज़े से इस point के उपर gravitational intensity निकालो तो मैं यहाँ पर 1 kg mass को assume करूँगी मुझे अच्छे से पता है कि उसके उपर जो gravitational force है इस direction में लगेगा So this is the direction of the gravitational field और magnitude आ जाएगा gravitational constant M mass multiplied by 1 by distance का square तो gravitational field की value मेरे पास यहाँ पर कितने आगी इतने So this is the gravitational field intensity इसको पूरा elaborate करके ऐसे बोला जाते है gravitational field intensity जिसका magnitude मैंने तुम्हें बता दिया और direction मैंने तुम्हें बता दिया कि जो direction है it is always going to be towards the mass है न? It is always going to be towards the mass तो मानो अगर मैं तुम लोगों को न एक चीज़ बताते हूं कि जो gravitational field है obviously बात है this is force divided by mass न? बोल सकते हूं this is force divided by mass की जैसे कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलो कि यहाँ पर gravitational field intensity की value 10 units है इसका मतलब यह है कि अगर मैं इस point के उपर 10 kg को रखूं तो अगर मैं इस point के उपर 1 kg को रखूं तो उसके उपर force 10 newton लगेगा अगर मैं इस point के उपर 2 kg रखूं तो उसके उपर force obviously बात है 2 गुना 20 newton लगेगा अगर मानो मैं इस point के उपर 11 kg रखूं तो उसके उपर जो force है 11 गुना जादा लगेगा मन्त यह नहीं, so can I not say that the gravitational force at P point, can I say that the gravitational field at P point, or can I say that the gravitational field is going to be different at different points, है न, और यह जो gravitational intensity है, it is always attractive in nature, यह हमेशा attractive nature की होती है, that is the reason इसके आगे हम लोगे negative लगाते हैं, अग जो बचे electrostatics कर चुके हैं, तो मैं अच्छे से पता हैं, चाहे कि, अगर मैं, तुम बताओ, किसकी कौन सा ऐसा चार्ज है, जिसकी वज़े से जो, जिसकी वज़े से जो electric field है, वो अंदर की तरफ होती है, negative charge, तो वहाँ से याद रखो, कि जैसे negative charge की वज़े से अंदर की direction में field होती है, है न, तो यहाँ पर जब हम लोग उसी तरीके से gravitation field लिख रहे हैं, तो इसकी attractive nature को show करने के लिए हम लोग negative sign लिखेंगे, तो यहाँ पर यह जो negative है, negative मुझे nature of the gravitational field बता रहे है, magnitude निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, so negative nature of the gravitational field shows us the attractive nature of the gravitational field, यह कुछ याद रखने वाली बात है थी, जैसे कि आओ इसको अपलाई करते हैं, मानू में तुम्हें बोलूँ कि भाई, ग्राविटेशन फील एक पॉइंट की वज़े से बहुत जनुन सी ब बात करो, so this is very similar to electric field, अगर तुम्हें electric field आता है, तो यह topic तुम्हें बड़ा genuine लगेगा, अगर तुम्हें electric field नहीं आता है, तो तुम्हें काफी अभी इस point पे लग सकता है, जब तक मैं तुम्हें electric field and charges नहीं कराती हूँ, कि यह topic थोड़ा सा रटने वाला है, और हमें of shell or the sphere, it is going to be zero, electric field, surface के उपर निकाल ला है, तो भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं, सारे के सारे मास को center के उपर concentrated मान के निकालो, gravitational field, एक तो negative nature का, magnitude कितना आगा, अगर मां magnitude के उपर focus करूं, तो इतना, अगर आप बोलते हो कि भाई, center of the shell से आरके distance के उपर gravitational field निकालो, तो negative एक बात हो गई, जुसके attractive nature को signify करता है, मागनिट्यूड कैसे निकालोगे, सारे के सारे मास को यहाँ पर center के उपर concentrated निकालो, small r के डिस्टेंस के उपर निकालो, gravitational field तो value मेरे पास आ जाती, इतनी, बिल्कुल electric field due to a shell या फिर sphere जैसा, है न, तो अगर मानों मैं तुम लोग gravitational field निकालने को बोलते हूं, तो gravitational field, चाहे मैं बच्चो इस तरीके से surface की बात करूँ, या फिर मैं external point की बात करूँ, यहाँ पर नहीं कोई दक्कत आने चाहिए, कि अगर मानों मुझसे एक planet की बज़े से gravitational field surface पे पूछी जाती है, तो इसकी सारे की सारे मास को center के उपर concentrated मान और फिर formula लिख दो, उसी तरीके से मानों अगर मुझसे यहाँ पर external point की उपर gravitation field पूछी जाती है, दुबारा से इस सारे की सारे मास को center की उपर concentrated मान के equation लिख दो, थियरी नहीं करा रही हूँ, यह मैं apply कर रही हूँ, बता रही हूँ, अगर तुम्हारा electric field हो चुका है, तो यह तो तुम्हें पूरा same लग रहा होगा, और in case मानों अगर तुम्हें internal point की उपर पूछी जाए, तो same चीज मैंने जो तुम्हें gravitational acceleration में बताई थी, देखो same ची मानों, प्लानेट के, किसी internal point के उपर, मानों इस तरीके से एक प्लानेट है, यह जो प्लानेट है, इसका जो mass है, it is capital M, इसके radius की वालू है, capital M, मैंने तुम्हें बोला, इसकी internal point है, ऐसे center से small r के distance की उपर, यहां पर gravitation field निकालो, तो तुम्हें क्या करना है, इस चोटे व तो mass तो तुम लोग, अब यहां पर देखो, यहां पर gravitation field कितना आ जाएगा, gravitational constant multiplied by छोटे वाले sphere का mass, divided by छोटे वाले sphere के radius का square, तो तुम्हें छोटे वाले sphere का mass निकाला है, ना, unitary method से निकालो, कि भाई, अगर पूरा का पूरा capital M mass इतनी volume में distributed है, मुझे कायदे से derivation करा तो मुझे लगना चाहिए, तो मैं वो छोटा M mass निकाल रहे हूँ, जो इतनी volume में distributed है, तो यह वाली value मेरे पास कितने आगे, capital M, small r का cube, divided by capital R का cube, substitute कर दोगे, तो तुम्हारे पास main formula आजाएगा, कि gravitational field, inside point के उपर कितनी होती है, negative nature के होती है, magnitude कितना आगया, G capital M, small r का cube, divided by capital R का, sorry, divided by capital R का cube, यहाँ पर आगया small r, same चीज तुम लोग electrostatics में करते हैं, मैं तुम्हें भई बोले हूँ, अगर electric charges and fields हो चुका है, तो यह तुम लोगो रटने वाला नहीं लगेगा, अगर वो नहीं हुआ है, तो तुम्हें रटने वाला लगेगा, क्योंकि यह सारे topics न, extra छोटे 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 bonus बोनस से topics हैं चोटे-छोटे से additional topics हैं, यह देखिए, बिल्कुल same formula वहां पर आते है, electric field inside the planet, it is 1 by 4 pi epsilon, और जैसे हां पर gravitational constant है, mass of the planet की जगा वहां पर charge on the sphere आता है, यह आ गया capital R, small r, यह आ गया capital R का cube, same, है न, तो अब मैं यहां पर graph में दोनों चीज़ों को plot कर सकती हूँ, देखना बच्चो, अब मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई, shell के लिए और planet के लिए graph बना, तो यह सारे questions हो गए न, यह सारे questions हो गए, अब की बार में सिर्फ तुमसे magnitude plot करने को बोल रहे हूँ है न, कि भाई, जो gravitational field, shell की वज़े से है, उसके magnitude को distance from the center के साथ plot करो, तो तुम बोलोगे कि यार दी, जब से, जब तक हम लोग सेंडर से लेके, surface तक नहीं आते हैं, तब तक तो gravitational field है न, फिर एक बार जब हम लोग surface की उपर आ गए, तब मेरे पास gravitational field आ गई, हैन, अब magnitude की बात करें, तब gravitational field आ गई, और फिर बाद में, जब हम लोग center से दूर जा रहे हैं, देखो न, फिर जब हम लोग center से दूर जा रहे हैं, तो gravitational field, distance के square के साथ, फॉल करती है, so this gives me the graph, तो यह सारे तो questions है, वैसे ही मानो, अपकी बार में, planet के लिए बोल दो, तो तुम बोलोग है, फिर जो gravitational, gravitational field मेरे पास external point के उपर है, distance के square के साथ, फॉल करती है, बनाओ graph, जो gravitational field का magnitude है, planet की वज़े से, distance के साथ, कैसे बेरी करेगा, तो तुम बोलोगे कि the inside point के लिए तो direct proportionality है, magnitude की terms में, direct proportionality है, है न, कि gravitational, gravitational field का जो magnitude है, inside point के उपर, it is directly proportional to the distance from the center, surface के उपर आके, उसकी वाल्यो, इतनी हो गई, बिल्कुल gravitational acceleration जैसे, यह देखो, वो हम लोगे ने graph बनाया था, gravitational acceleration due to a planet, अब gravitational field due to a planet करा रहे है, कितनी बार रपीट हो सकता है, न, उतनी बार रपीट हो रहा है, और फिर external point के उपर, जो gravitational field क magnitude है, वो distance के साथ, ऐसे fall-off करता है, same graph, for the gravitational acceleration due to the planet, and gravitational field due to a planet, I am hoping that these things are extremely clear to each and every one, देखिए, gravitational intensity किसी भी point के उपर निकालोगे, मैं तुम बताते है, gravitational intensity force by mass है, तो मानो, अगर मैं तुम लोग को, अगर मैं तुम्हें बोली हो, force by mass है, तो obvious ही बात है, कि यह भी एक vector होगा, तो जो gravitational intensity के आगे, हम लोग negative लगाते है, वो इसका attractive nature signify करता है, अब मैं magnitude की terms में बात करूँ, तो M की mass की वज़े से R के distance की उपर, gravitational field ऐसे निकाल भी जाती है, तो कभी भी surface point के उपर और external point के लिए तो हमें तो दिक्कत आई नहीं, चाहे मैं shell के बात करूँ, या फिर मैं sphere की बात करूँ, inside point की बात करूँ, तो hollow shell या फिर square में, gravitational field अंदर नहीं होती है, म to static shielding, कभी एक conductor के अंदर charge रखोगी, उस charge के उपर कोई force नहीं लगेगा, वैसे ही तुम hollow shell या फिर square के अंदर कोई mass रखोगी, उस mass के उपर कोई force नहीं लगेगा, क्योंकि hollow shell या फिर square के अंदर कोई gravitational field नहीं है, और फिर अगर बाद में, मैं gravitation field की value निकालने को बोलू, छोटे sphere की मतलब internal point के उपर निकालने को बोलो, एक planet में, तो तुम देखो वो बीच में छोटे वाला sphere कौन सा बन रहा है, उस छोटे वाले sphere की surface पर निकाल लो gravitational field, ये देखिए, तो मैंने आपर ये लिखा हुआ है, gravitational field is always negative, हमेशा negative लगाते हैं, क्योंकि ये उसके attractive nature को signify क करती है, और दूसरी चीज में तुम्हें ये बता रही थी, देखो, दूसरी चीज में तुम्हें ये बता रही थी, gravitational field एक point के उपर, जैसे मानू, मैं तो मैं बोलू कि, gravitational field is point के उपर 12 unit है, इसका मतलब क्या, अगर मैं 1 kg को रखों, तो उसके उपर force लगता है 12 newton, अगर मै यहाँ पर 2 kg को रखों, तो उसके उपर force लगता है 24 newton, तो मैं बोल सकती हूँ न, कि जो gravitational field किसी भी point के उपर है, it is उस point के उपर रखे हुए m mass के उपर कितना force लग रहा है, divided by m mass, देखे, देख पा रहे हैं न, ये पूरे discussion की summary दे रही हूँ मैं, तो यहाँ से मैं units and dimensions नि पूछों कि भई, ये जो gravitational field है, इसके units क्या है, तो force by mass है, force by mass है, तो newton per kg, newton को पूरा खोल के भी लिख सकते हूँ तुम लोग, kg, meter per second square, ये मेर पास आ गया, kg per meter, तो ये मेर पास आ गया, meter per second square, अगर मानों मैं तुम्हें बोलूँ कि भई, इसके dimensions लिखो, तो यार, acceleration वा force by mass होते है, ये भी force by mass होते है, तो ये मेर पास आ गया, lt-2, रटने वाली बाते नहीं है, देखिए, ब्रेक दूँगी, don't worry, पहले ये वाला topic अच्छे से खतम होने दो, तो ये सारे questions थे, जैसे gravitational acceleration due to a planet or the sphere, or due to a shell, इस सब बता दिया मैंने तुम लोग को, तो अगर मानों मैं तुम्हें बोलूँ कि ये वाले point के उपर, gravitational field का, जो magnitude है, उसकी value है, for example, 12 units, समझ गयो ना, इसका मतलब, हां जी, इसका मतलब समझ गयो ना, कि अगर मानों में यहाँ पर 1 kg के mass को रखते हूं, तो उसके उपर force लगता है 12 newton का, अगर मानों में यहाँ पर 3 kg के mass को रख उसी चीज़ को equation format में यहाँ पर लिखा हुआ है, मैंने, तो ये आगे आपकी gravitational field है, अब जो discussion है, बिल्कुल एक तरीके करेगा, gravitational potential energy, potential, potential energy change, escape velocity सब एक है, ठेक है, अब मैं तुम लोगों को दे रही हूं, छोटा सा break, 5 minute का break देती हूं, ठेक है, 5 minute का break देती हूं, और फिर बाद में हम लोग हमारी class को resume करते हैं, 9.11 के उपर, class resumes, ठेक है, 9.45 a.m. तक class चले गई, class ends, देख लो, class ends, कुछ जादा ही question करवा दे है, यार ये gravitational acceleration को हम लोगोंने थोड़ा सा जादा खेंच दिया, जैसे कि अब तुम लोगों को पूरा clear हो चुका है, gravitational acceleration, acceleration, लेकिन बात है है ना, कि conceptual clarity पूरी आने चाहिए थी, mathematical clarity के लिए 3 बजे वाले session है, लेकिन वो mathematical clarity तुम्हें आज ही आगई, इसी वाले session में आगई, तो इसे लिए थोड़ा सा वो जो उबढ़ खाबढ़ हुआ है, तो वो हम लोगों को compensate करना पड़ेगा, कोई भी topic को हम जल्दी जल्दी नहीं खिच सकते, अब सब एक topic है, तो मिलते हैं बच्चों, 9.11am के उपर, ठेक है, ओके, जिनको 10 मिनट का break चीए, 10 मिनट के बाद जोइन करना, लेकिन जो 10 मिनट के बाद जोइन करेगा ना, तुम्हें फिर कुछ नहीं समाझ आएगा, अब यहां से ले मिलते हैं 9.13 के उपर, 9.8 तो अभी होगे, मिलते हैं 9.13 के उपर, ओके झालुए झालुव सूंग झालुए, 60.26hait झालुए. झाल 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 जी तो चलिए शुरू करते हैं रिज्यूम करते हैं हम लोग हमारी आज की इस क्लास को अब बच्चों सेम कहानी है देखो वोग एनर्जी थेरम घंजरवेशन अफ मेकानिकल एनर्जी जो हम लोग उने लास्ट के क्लास में सीखा था जिसमें काफी बार पुटेंचल एनर्जी आ रहा था बस वो पुटेंचल एनर्जी अबके बार ग्राविटेशनल पुटेंचल एनर्जी बन जाएगा और जब तक क्लास नहीं खतम होती है जब तक और और बिटल विलोसिटी नहीं आता है सेम कहानी है देखो इन सारी की सारी slides के उपर बिल्कुल सेम कहानी है अलग-अलग कहानी नहीं है सारी की सारी सेम कहानी है सारी की सारी सेम कहानी है सारी की सारी सेम कहानी है और ultimately आ जाएगा orbital velocity जो बिल्कुल छोटो सा हमारे 5 मिनिट का topic है ठीक है, so 9.45 तक class चलेगी, पूरा हमारे पास आधा घंटा है, let us resume with the class, let us start talking about the gravitation potential energy, फटा फट से सारे बचे इस वीडियो को लाइक कर देंगे I am hoping that the concepts are getting clearer everyone, question solving के लिए already 3 बजे का हमारा practice session है, ठीक है, so don't worry about it at all, अभी तुम लोग को सिर्फ concepts जाने और concepts को recall करने अगर इवाले चाप्टर को already पढ़ चुके ठीक है, चलिए तो gravitational potential energy की बात करो न, तो it is basically कि अगर मानू मेरे पास दो बॉडीज है दो बॉडीज है, दो प्लानेट्स है एक पॉइंट मास है, दूसरी बॉडी और अगर मेरे पास पहले कोई attractive force नहीं था अब attractive force आ गया तो stability बढ़नी चाहिए stability बढ़नी चाहिए, मतलब energy कम होनी चाहिए तो यही बोला जाते है कि जो gravitational potential energy infinity के उपर 0 होती है तो 0 से कम होके negative ही जाएगी समझे न, कि जो gravitational potential energy है, दो masses के बीच में, infinity के उपर उसकी value 0 होती है अब infinity से अगर मैं दोनों masses के बीच में distance को कम कर दूँ तो पहले जो attractive force नहीं लग रहा था अब लग रहा है, तो obvious ही बात है अब वो stability लेके आएगा, potential energy को decrease करेगा, तो जो पहले 0 थी अब वो negative हो जाती है, क्योंकि 0 से decrease करके तुम लोग negative तक ही आओगे तो कितनी gravitational potential energy बनेगी ये देख लो, it is gravitational constant पहले वाले का mass, दूसरे वाले का mass divided by the distance between them this is the formula of the gravitational potential energy between the two masses चाहे बच्चों ये दो masses हमारे point masses हो ठीक है, या फिर चाहे मैं दो planets के बीच में निकालू जैसे कि मानू मैं तुम्हें बोलू कि मेरे पास ये दो planets है एक का mass है M1, दूसरे का mass है M2 दोनों के center के बीच में जो distance है, मानू अगर मैं उसको आर ले लूँ तो अब अगर मैं तुम्हें बोलू कि इन दोनों के interaction की वज़े से gravitational potential energy कितनी है so it is going to be negative of the gravitational constant, पहले वाले का mass दूसरे वाले का mass दोनों के center के बीच में जो distance है वो आगर denominator में चाहे मैं इस तरीके से planet और mass के बीच में ले लो ठीक है, कि भाई मेरे पास ये planet है capital M mass का इसकी surface के उपर मैंने small m mass रखा है तो अब मैं तुमसे पूचों कि बताओ कितना gravitational potential energy होगा इनकी interaction की वज़े से तो planet के mass को center पे concentrated मान लेना है, दूसरा mass यहाँ पर है, दोनों के बीच में distance आ गया capital R, तो gravitational potential energy कितनी आ गया, negative of the gravitational constant, capital M mass small m mass divided by दोनों के बीच में जो distance है अगर मानू मैं तुम्हें बोलूं कि भई, यह मेरे पास planet है, capital R के radius का, capital M के mass का मैंने एक small m mass रखा है, इसकी center से small r के distance के उपर अब मैं तुम्हें बोलूं कि इनके interaction की वज़े से कितनी gravitational potential energy है तो यह भी निकल जानी चाहिए यार देखो, यहाँ पर निकल जानी चाहिए, negative of the gravitational constant प्लानेट के mass को यहाँ पर concentrated मान लिया small m mass divided by the distance between them, तो बिल्कुल सारी चीज़े उपर से जाएगे अगर class के बीच में जॉइन किये हूँ क्योंकि यह जो भी मैं तुम्हें बता रही हूँ हम already gravitational acceleration के लिए कर चुके हैं, gravitational force के लिए कर चुके हैं, gravitational field के लिए कर चुके हैं, तो because मैं इस चीज़ को तीन पर करा चुके हूँ, तो मैं अभी इतने casually इसके उपर discussion कर सकती हूँ ठीक है, तो यह class वो वाली class नहीं है, जहांबर आप बीच में आके आप बैट सकते हैं, और हर topic को ऐसे पढ़ाए जा रहा है, जैसे पहले वाले topic बच्चे ने नहीं पढ़ें ठीक है, यह देखिए, तो यह होती है मेरी gravitational potential energy, obviously potential energy हमेशा एक scalar quantity होती है, तो gravitational potential energy भी scalar quantity होगी, इसका जो SI unit होगा, energy का होगा, जो की है Joule, जिसको मैं बोती हूँ, जाओ, है ना, capital J, उसी तरीके से अगर मानू मैं इसके dimensions की बात करो, तो energy वाले dimensions होँगे, क्या होते है energy के dimensions, work done के dimensions, work done के dimensions क्या हो जाते हैं, force multiplied by distance dimensions, never memorize, हमेशा निकालना सेखो, वैसे अब मैं तुम्हें बोल ले हूँ कि देखो, यह जो gravitational potential energy है, यह interaction की वज़े से है, कि पहले मैं पास 2 small m masses थे, यह पहले infinity के उपर थे, तब कोई energy नहीं थे, फिर attract करने लगे तो energy कम होगी, तो interaction की वज़े से कितने gravitational energy कम होगी, यह फिर interaction की वज़े से कितने energy कम होगी, that is the gravitational potential energy, तो मैं तुम्हें बोलने हूँ कि चलो, अभी तक मैं दो चीजों के बार में बात कर रही थी, चाहे वो दो चीजे point masses थे, यह फिर वो planets थे, यह फिर एक planet और एक small m mass था, है ना, अब मानो अगर मैं एक ऐसा system ले लूँ जिसके अंदर बहुत सारे masses है, और अब मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई, यह मेरे पास system है, इसके अंदर M1 mass है, M2 mass है, M3 mass है, इन तिनों के बीच में distance भी दिया हुआ है, अब मैं तुमसे पूछूँ कि gravitational potential energy system की बताओ कितनी होगी, तो क्या दिक्कत की बात है, system के अंदर interaction ढूंड लो, देखो बच्चो, पहला interaction तो मेरे पास यह आ गया, इस interaction के वज़े से gravitational potential energy कितने बनी, negative दी gravitational constant पहले वाला मास, दूसरे वाला मास, divided by दोनों के बीच में जो distance है, दूसरा interaction देखो, मेरे पास यह वाला आ गया, तो दूसरे interaction की वज़े से gravitational potential energy कितने बनी, negative दी gravitational constant M2 multiplied by M3, divided by दोनों के बीच में, जो distance है, यहां पर मेरे पास एक और interaction है, जैसे कि मानों मैं बोलूं, कि यहां पर एक और interaction भी तो है दी, system में, तो इस interaction की वज़े से जो gravitational potential energy है, वो आ जाए कि negative दी gravitational constant M1 मास, M3 मास, divided by दोनों के बीच में, जो distance है, देखी, ऐसे system की gravitational potential energy निकाली जाती है, कि अगर system की gravitational potential energy पूछी हुई है, तो मैं सारी interaction gravitational potential energy निकालूंगी, और biggest potential energy एक scalar quantity है, तो उनको normally, algebraically आड़ कर दूँगी, जैसे मानों मैं तुम्हें बोलूं, कि भाई, यह मेरा system है, यहां पर मेरे पास 2 kg है, यह 3 kg है, यह 4 kg है, इन दोनों के बीच में distance 4 meter है, इन दोनों के बीच में distance 6 meter है, मैं तुम्हें बोलू, system की gravitational potential energy बताओ, तो क्या पिकत की बात है, तुम देखो, system में कितना interaction है, पहला interaction मेरे पास यह है, तो system का जो पहला interaction है, उसके वज़े से gravitational potential energy होगी, negative gravitational constant, पहले वाला mass, दूसरे वाला mass, divided by दोनों के बीच में जो distance है, फिर बच्चो, एक interaction देखो, एक interaction मेरे पास यह हो गया, तो मैं बोलूँगी कि इस interaction की वज़े से अलग gravitational potential energy है, जिसकी वाल्यो है negative gravitational constant, पहले वाला mass, दूसरे वाला mass divided by दोनों के बीच में जो distance है, और फिर तुम बोलोगे कि दी यहाँ पर एक और interaction भी है, है ना उसको भी नहीं भूलते हैं, ये वाला interaction, तो इसकी वज़े से भी gravitational potential energy होगी, जिसकी वाल्यो हो जाएगी negative the gravitational constant, पहले वाला mass, दूसरे वाला mass divided by दोनों के बीच में जो distance है, अब इसको solve करना थोड़ी physics है, that is it, if things are easy, they are easy, scalar से deal करना सबसे आसान बात है, यहाँ पर हम लोग एक scalar से deal करें, it is a scalar quantity, तो मैंने individual interaction की वज़े से gravitational potential energy निकाली, है ना, और फिर क्या कर दिया, उन सारी energies को मैंने algebraically add कर दिया, तो मैं तुम्हें बोल रहे हैं कि अगर मानो तुम लोग को normally gravitational potential energy define करनी आ रही है, तो change final minus initial होता है, तो मानो अगर मैं तुम्हें ये question तुमारे आगे रखूँ कि भई मेरे पास planet था, जिसका mass था इतना, जिसके radius की वालूती इतनी, मैं 2 kg के mass को जो पहले इसकी surface के उपर रखा हुआ था, मैं उसको ऐसे 2 meter से उपर उठा रहे हूँ, तो मैं तुमसे पूछँ कि भई बताओ gravitational potential energy 2 kg mass की कितनी change हो रही है, तो क्या दिक्कत होगे, change final minus initial होता है, तो अगर मुझे कोई चीज डिफाइन करनी आ रही है तो मुझे change में कभी नहीं दिक्कत होगी, तो मैं बोल दूँगी, यह मेरे पास आ जाएगा कि भई, finally कितनी gravitational potential energy है, minus initially कितनी gravitational potential energy है, करू solve, देखो, सबसे पहले मैं initially की बात करूँ, तो initially 2 kg का मास यहाँ पर है, initial को मैं blue में रख रही हूँ, तो देखो, initially 2 kg का मास यहाँ पर है, planet के मास को मुझे यहाँ पर concentrated मानना है, दोनों के बीच में distance देख लो कितना है, दोनों के बीच में distance 4 मेटर का है, so what is the initial gravitational potential energy, negative of the gravitational constant, मेरे पास 2 kg का मास, multiplied by planet का मास, दोनों के बीच में जो distance है, अगर मैं कोई चीज़ define कर पार हूँ, तो change final minus initial होता है, और फिर बाद में अब मैं यहाँ पर final gravitational potential energy भी निकाल लूँगी, तो finally मेरे 2 kg का मास यहाँ पर जा चुक है, तो 2 kg के मास में, और center of the planet के बीच में, अब जो distance है, वो 6 मीटर है, देखो, द्यान से देखो, यह 2 मीटर है, यह 4 मीटर है, तो तुम देखो न, अब की बार, यहाँ पर, यहाँ पर मैं 2 kg की बॉड़ी है, और यह जो मेरा center of the planet है, जहाँ पर मुझे 3 kg मानना है, इन दोनों के बीच में, distance मेरे पास कितना है, 6 मीटर है, very easy, so final gravitational potential energy हो जाएगी, मेरे पास कितने, it is equal to, negative gravitational constant, पहले वाला mass, दूसरे वाला mass, divided by दोनों के बीच में, जो distance है, anyone can do this, तो मैं तुम्हें बोल नहूं कि, अगर तुम्हें gravitational potential energy, define करना आता है, न, change में तुम्हें कभी कोई दिक्कत नहीं हो गई, तो अभी देखो, इसके अलावा कैसे question आते है, जैसे कि, कभी-कभी तुमसे, change in the gravitational potential energy, सीधा पूछ लिया जाता है, लेकिन कभी-कभी तुमसे, change in the gravitational potential energy, की consequences पूछे जाते हैं, तो वो consequences हमारे work energy theorem से associated है, जैसे कि मानो, मुझे अच्छे से बता है, कि gravitational force हमेशा बोलेगा, कि दो bodies एक दूसरे से attract करें, है न, तो मैं तुम्हें बोल लेगा, लेकिन मानो, अगर मैं इन दोनों bodies को, एक दूसरे से away ले जाब, दो bodies एक दूसरे को attract करें, लेकिन मैं दोनों को दूर ले गई, तो obvious सी बात है, मैंने gravitational force के against काम किया है, gravitational force के against काम किया है, तो work done by the gravitational force, और work done by the gravity, is going to be negative, अब conservative force के against, जब तुम काम करते हैं, what happens, this is the work energy theorem, when the work done by a conservative force is negative, what happens, the kinetic energy decreases, the potential energy increases, जैसे कि मानू मैं तुम्हें बोलू, कि तुम लोगों से सीधा सीधा पूछा जा सकता था, कि what is the change in the gravitational potential energy, मानू अगर सीधा सीधा तुमारा answer आजाता, 10 जाउल, लेकिन मानू तुम से वो ना पूछा जाए, तुम से पूछा जाए, what is the work done by the gravity, तुम क्या दिक्कत की बात है, work energy theorem last वाली ग्लास में ही तो किया था, कि अगर potential energy में change 10 जाउल का आया है, इसका मतलब क्या, इसका मतलब potential energy increase हुई है 10 जाउल से, तो खुद से थोड़ी increase होगी, 10 जाउल से potential energy इसलिए increase हुई है, क्योंकि आपने यहाँ पर externally काम किया है 10 जाउल का, इसका मतलब आपने gravity के against काम किया है 10 जाउल का, तो अब अगर आप मुझसे ये भी पूछते है, that what is the change in the kinetic energy of the body, तो मैं बोलूँगी कि भाई अगर potential energy 10 जाउल से increase हो रही है, तो obviously बात है कि जो kinetic energy है, वो decrease हो रही होगी 10 जाउल से, मतलब change in the kinetic energy is negative 10 जाउल, फर्क बस इतना है, ये level 1 के question हो जाते, ये level 2 के question हो जाते, ये level 3 के question हो जाते है, देखो, this is what I was talking about, सारी चीज़े सेम ही तो है, if you know how to calculate the change in the potential energy, देख लो change in the potential energy negative है कि positive है, एक बार तुम्हारे पास ये आ जाते है, everything is easy, जैसे change in potential energy 10 जाउल आगया, तो तुम्हें पता लगया, potential energy 10 जाउल से increase हो गई, mechanical energy change नहीं होई है, तो kinetic energy 10 जाउल से decrease हो गई, अब अगर potential energy 10 जाउल से increase होई है, तो हम लोग उने externally काम किया 10 जाउल का, या मैं बोल चकते हूँ, gravity के against काम हुआ है 10 जाउल का, या मैं बोल चकते हूँ, gravity ने काम किया है negative 10 जाउल का, येस, ये dead to work energy power है, इसलिए इस चाप्टर को work energy power के बात पढ़ाया जाता है, बस spam मत करो अब तर भी, वैसे मानो, तो ये तो होगा, जब मैं दो बॉड़ी को एक दूसरे से दूर लेके जा रहे हूँ, और तुम खुद सोचो, दो बॉड़ी अगर ग्राविटी की पज़े से अट्राक्ट हो रहे हैं, वो क्यों खुद से दूर जाएंगी, अब्विस ही बात आपको external काम करना बढ़ा है, अब्विस ही बात है, आपने ग्राविटी के अगेंस्ट काम किया है, अब्विस ही बात है कि potential energy बढ़ी है, क्योंकि आप दो बॉड़ी को वो करवा रहे हो, जो नहीं करना चाती है, वैसे मानों सेम कंसेप्ट को मैं रिपीट करूँ, डिफरेंट केस लेके, कि दो बॉड़ी एक दूसरे को ग्राविटेशनल फोर्स की वज़े से अट्राक्ट कर रही थी, और तुमने उन दोनों को एक दूसरे की टूर्ड्स मूव भी करवा दिया, तो चक बल ले, सबसे खुश है उगो, ग्राविटी की वज़े से अट्राक्ट कर रही थी और दोनों एक दूसरे की टूर्ड्स मूव भी कर रही है, तो अब्विसी बात है, वर्क दन बाई दी ग्राविटेशनल फोर्स पॉजिटिव आ जाएगा, काइनेटिक एनरजी बढ़ जाएगी, काइनेटिक एनरजी बढ़ जाएगी, मतलब पोटेंचलल एनरजी डिक्रीज हो जाएगी, तो लेट इस अजियों, कि तुमने जब इनिशल पोटेंचल एनरजी, निकालगे, चेंज इनदी ग्राविटेशनल पोटेंचल एनरजी निकाला, वो negative 6 जाओल आया इसका मतलब क्या इसका मतलब potential energy decrease की है 6 जाओल से इसका मतलब जो यहाँ पर mechanical इसका मतलब यहाँ पर काइनेटिक energy है देखना इसका मतलब यहाँ पर जो काइनेटिक energy है वो increase करेगी 6 जाओल से क्यों काइनेटिक energy increase हुई 6 जाओल से नहीं आये थे, मैं क्या कर सकते हूं बताँ, this is work energy theorem chapter number 6, class land physics में कराय जाता है, जो हमारा पिशला single shot था, so this is what I am talking about, या तुमसे change in the gravitational potential energy पूचा जाए, तुमसे change in the kinetic energy पूचा जाए, तुमसे work done by the gravity पूचा जाए, तुमसे work done by the external force पूचा जाए, सबको solve करने का एक ही तरीका है, सबसे पहले change in the potential energy निकालो, जैसे कि यहाँ पर अगर मानों में इसको solve करते हूं, तो यह मेरे पास आगे negative G, और यह वाली value मेरे पास कितने आगे, negative 1.5 capital G, है ना, तो यह वाली value मेरे पास आगे, positive 0.5 capital G, इसका मतलब तुम समझ रहे हो, इसका मतलब क्या, चलो इन्होंने change in the potential energy पूछ लिया, यह तो मैंने निकाल लिया, और चीज़े भी तो पूछ सकते दे ना, तो मैं बोल लियो हमेशा change in the potential energy निकालो, और चीज़े तो बता दोगे, इसका मतलब क्या, इसका मतलब gravitation potential energy increase हो गई 0.5 capital G जाउल से, इसका मतलब जब M mass को आप यहां से लेके, यहां तक लेके जाओगे, तो जो kinetic energy है 2 kg mass की, वो decrease करेगी, इतनी value से, potential energy इसलिए increase हुई है, क्योंकि आपने gravity की against काम किया है, मतलब gravity ने जो काम किया है, उसकी value आगे इतनी, इसका मतलब आपने जो gravity के against काम किया है, यह देखो सारी different questions होगे, जो आपने gravity के against काम किया है, उसकी value है इतनी, इसका मतलब आपने जो externally काम किया है, उसकी value आगे इतनी, एक ही question में 5 question करवा दिये, चाहे चेंज इन्दी ग्राविटेशनल पोटेंचल एनर्जी पूछा जाए या ये पूछा जाए या ये पूछा जाए या ये पूछा जाए कहने को पांच क्वेश्चन है सिर्फ कहने को पांच क्वेश्चन है तो हमेशा चेंज इंदे ग्राविटेशनल पोटेंचल एनर्जी निकालो अगर पोटेंचल एनर्जी में चेंज पॉजिटिव आ रहा है मतलब आपने एक्स्टर्नली काम किया है ग्राविटी के अगिंस्ट काम किया है ग्राविटी ने नहीं काम किया है potential energy increase हो रही होगी तो kinetic energy decrease होगी यही सारी चीज़े हम लोग ने last के class में की थी तो मैं तुम्हें बोल लूँ कि जो gravitation potential होता है न गौद फर्माईएगा जैसे हम लोग ने gravitation force के बाद gravitation field किया उसी तरीके से हम लोग gravitation potential energy के बाद gravitation potential पढ़ रहे हैं What was gravitation field? कि मैं तुम्हें बोल लूँ कि M mass की वज़े से R के distance के उपर gravitation field निकालो क्या करते थे? यहां फर 1 kg mass को assume करते थे और फिर देखते थे इसके उपर किस direction में कितने magnitude का force है वही उस point की उपर gravitation field की direction और magnitude होता था तो मैं तुम्हें बोल लूँ ग्राविटेशनल potential सेंग चीज है potential energy के लिए कि मानो अगर तुम्हें M mass की वज़े से R के distance के उपर gravitation potential पूछा जाए एक kg mass को assume करो उस एक kg mass की जो gravitational potential energy होगी वही इस point का gravitational potential है तो assume करो यहाँ पर 1 kg mass LOG यहाँ पर मैंने इस तरीके से 1 kg mass को assume कर दिया अब इस point के उपर gravitation potential लिखो तो value आगी negative of the gravitational constant small m multiplied by 1 divided by r तो यह मेरे पास आगया formula gravitational potential का देखिए फटा फट से यह मेरे पास आगया that's it तो जैसे मैंने तुम्हें gravitation field में कराया था same gravitational potential में करा सकती हूँ कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि यहाँ पर gravitation potential negative 10 volt है negative 10 volt का मतलब समझ रहे हो इसका मतलब अगर मैं आपर 1 kg mass को रखो तो उसकी gravitational potential energy आजाएगी negative 10 ज़ो अगर मैं आपर 4 kg mass को रखो तो उसकी gravitation potential आजाएगी 4 गुना जादा 4 times of negative 10 negative 40 जब same, ditto same अगर मैं आपर 20 kg mass को रखो तो यहाँ पर मेरे पास gravitational potential energy आजाएगी 20 गुना जादा 20 times of negative 10 which is negative 200 जाओ बिल्कुल same देटू same तो अगर मानू मैं तुमसे gravitational potential के units or dimensions पूछूं देखो अगर मैं तुमसे gravitational potential के units या फिर dimensions पूछूं तो तुमने देखतो लिया gravitational potential is gravitational potential energy divided by mass जैसे gravitational field था gravitational force divided by mass तो units and dimensions यहाँ से निकालना बड़ी बात नहीं होती units हो जाएंगे joule per kg और उसी तरीके से फिर यहाँ पर ही dimensions भी निकाल लोगे तो dimensions आ जाएंगे मेरे पास energy के dimensions which is ml2 t-2 divided by mass के dimensions तो यह मेरे पास आ गया l2 t-2 never memorize देखो अभी gravitational field की है अभी gravitational potential कर रहे है तो कभी भी मानो तुम्हे gravitational potential we have had this discussion let us get this over with gravitational potential तुम्हे shell की वज़े से या फिर sphere की वज़े से कभी भी external point या फिर surface के उपर पूछा जाए तो तुम्हें क्या करना है सारे के सारे mass को center के उपर concentrated मान लेना है ये discussion हम तीसरी बार कर रहे हैं मैं बोर हो चुकी हूँ जब हम लोग उने gravitational field निकाल ली थी shell sphere की वज़े से हम लोग उने gravitational acceleration निकाला था shell sphere की वज़े से अब हम gravitational potential देख रहे हैं shell sphere की वज़े से तो कभी भी external या फिर surface point पे पूछा जाए सारे की सारे mass को center पे concentrated मान लो जैसे मानू मैं तुम्हें बोलो ये मेरे पास shell है m के mass का और r के radius का तो सारे की सारे mass को यहां पर center पे concentrated मान लोगी capital r distance के उपर gravitational potential मेरे पास हो जाएगा इतना small r के distance के उपर gravitational potential हो जाएगा इतना चाहे मेरे पास बच्चों वो shell हो या फिर वो sphere हो things will not change देखिए एक बढ़ detoxing चाहे shell हो या फिर sphere हो कभी भी external point के उपर gravitational potential निकालो कभी भी surface के उपर gravitational potential निकालो या field निकालो सारे की सारे mass को center के उपर concentrated मान लोगता है अब अगर मैं internal point की बात करूं तो बिलकुल रटने वाली बात है अगर आपने gravitational अगर तुम लोग electric potential कर चुके हो तो तो तुम्हें आरे लिए easy है नहीं कर चुके हो तो रटने वाली बात है कि अगर मानू मैं तुम्हें बोलू शेल की वजे से तो gravitational potential जो भी inside point के उपर होता है किसी भी inside point के उपर it is equal to the gravitational potential on the surface कभी question नहीं आएगा इनके सागया तो बहुत जेन्मेंसी बात है अब जिन बचों ने नहीं किया है electric potential तुम्हारे लिए रटने वाली बाते हैं सारी अभी के लिए क्योंकि हम electric potential बचल में खूब derivation करके चीजों तक पहुंचता है यहां पर चीजे डिरेक्ली बताई जाती है that is it और उसी तरीके से अगर मानू तुम लोगों को कभी भी sphere या फिर sphere या फिर planet की वजे से gravitational potential निकालना हो है ना inside point के उपर then this is directly proportional to small r का square formula तक नहीं बता होना चाहिए तो मैं यहां पर कि अगर मानू मैं sphere या फिर planet की वजे से एक internal point के उपर gravitational potential निकालती हूँ small r के distance के उपर so gravitational potential is going to be directly proportional to distance का square that is it यह हो गया मेरे पास gravitational potential ठीक है अब मानू अगर मैं अपने main topic के उपर आँ जैसे gravitational field और gravitational potential पर रहूँ छोटे-छोटे से topics है जो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि electric field के बारे में electric potential के बारे में हम लोग करते हैं और electric force काम करते हैं वैसे gravitation force भी paper के उपर ऐसे गाप करते हैं अब अगर मानू मैं gravity वाले चाप्टर में आ जाओ ठीक है questions वगेरा तो हम लोगोंने काफी करने तीन बजे वाले session में अब मानू अगर मैं main topic के उपर आ जाओ तो ये जो interstellar या फिर escape velocity है gravitational potential energy का question type है it is only कि जैसे कि यहां पर बोला जा रहे है कि मानू अगर मेरे पास एक planet हो m के mass का r के radius का और let us assume उसके यहां पर surface के उपर small m mass हो तो कितनी kinetic energy में कितनी minimum kinetic energy में इसको provide करूं ताकि infinity तक चला जाए that is the escape kinetic energy और कितनी velocity में इसको provide कर दूं minimum ताकि infinity तक चला जाए that is the escape velocity this is very similar to the photoelectric effect बच्चों देखो photoelectric effect में क्या होता है मानो अगर work function की value 5 electron volt है तो तुम 4 electron volt भी दे दो कि बिल्कुल काम नी चलेगा so I can say कि minimum तुम लोगं को जो energy देनी परती है ताकि electron निकल जाए that is equal to 5 electron volt अगर तुम उससे जादा दोगे तो अपकी बार जो electron है किसी kinetic energy के साथ निकलेगा करते हो same thing यहाँ पर है कि तुम्हें अगर किसी भी point से किसी body को escape कराना है और तुम से पूछा रहे कि तुम्हें minimum kinetic energy कितने देनी पड़ेगी तो मैं बोल रहे हो यहाँ पर mechanical energy और यहाँ पर mechanical energy को conserve कर दो body is moving under the action of gravity तो mechanical energy कभी change नहीं होगे तो मानो अगर यह p point है तो मैं बोल सकते हो ना कि भई देखो जो mechanical energy p point के उपर है भई यह mechanical energy infinity के उपर है अब भी मैं body को सिर्फ उतनी kinetic energy और सिर्फ उतनी velocity दे रहे हूँ कि वो infinity तक पहुँच पाए लेकिन infinity तक पहुँचने के बाद उसकी कोई kinetic energy ना हो infinity के उपर potential energy तो भईया वैसे ही नहीं होती है तो I can say कि भई mechanical energy at p point should be equal to 0 plus 0 तो can I say that negative g capital m small m by capital r plus escape kinetic energy should be equal to 0 तो तुम क्या यहां पर देख पार हो कि अगर मुझे किसी भी point के उपर escape kinetic energy निकालने हो तो मुझे सिर्फ उस point के उपर gravitational potential energy का magnitude देखना होता है यह बच्चों को कभी नहीं पता लगता उनको लगता है अगर दो planet के बीच में किसी point के उपर escape velocity पूछी जा तो very difficult question हो गया calculated हो गया very difficult तुम concept के basis पर नहीं बोल सकते कि तुम देखो ना जैसे कि मैं इसको और अच्छे से समझाओं यह तो symbol derivation है मानो मैं तुमें बोलूँ कि यहां पर जो gravitational potential energy negative 10 जाओ लें तो मैं यहां पर मानो अगर mechanical energy को conserve करूँ तो मैं बोल दूँगी ना mechanical energy पी पॉइंट के उपर और infinity के उपर सेम है पी पॉइंट के उपर आगया कितने gravitational potential energy है प्लस मैंने कितनी escape kinetic energy दी है escape kinetic energy दूँगी तो infinity पे कोई kinetic energy नहीं होगी potential energy तो वैसे नहीं होती है तो तुम क्या देख पार हो escape kinetic energy कितना आगया 10 जाओ तो किसी भी पॉइंट के उपर तुमसे कभी भी escape velocity पूछी जाए ना focus करो escape kinetic energy निकालने पे और escape kinetic energy किसी भी पॉइंट के उपर हमेशा उस पॉइंट के उपर जो gravitational potential energy होती है उसका magnitude होता है जैसे अभी मैंने surface के उपर निकाली तो यह आगया अपकी बार देखो अपकी बार kinetic energy निकाल वट इसकेप kinetic energy ग्राविटेशनल potential energy at this point तो मैं बोल दूँगी कि भाई देखो यहाँ पर gravitational potential energy ना इस point के उपर उसका magnitude कितना है gravitational constant है ना मानों में small m mass को escape कर आ रहे हूं capital M mass divided by capital R plus H यही है ना यहागया radius यहागया H बहुत बार अभी planets के बार में बात कर चुके हैं तो मैं तुम्हें बोल यही escape kinetic energy होती है तो अगर तुम escape kinetic energy को लिख पा रहे हो escape velocity को लिखने में तुम लोगो को कभी कोई दर्द दुख नहीं होगा escape kinetic energy is half multiplied by mass of the body जिसको escape करा रहे हो multiplied by escape velocity का square तो हमेशा focus करो escape kinetic energy पे escape velocity तो तुम लोग निकाली लोगे हमेशा so this is the trick that I've written कि अगर आपको किसी भी point पे escape velocity पूछी गई है उस point के उपर escape kinetic energy निकाली so escape kinetic energy of that body is half multiplied by mass of the body multiplied by escape velocity का square तो उस point पे तुम लोगो escape velocity पता लग जाएगी तो अभी अगर तुम लोग ध्यान से देख पार होगे न तो escape velocity देखो surface की उपर कितनी आई है derive करने के बाद escape velocity surface की उपर इतनी आई है don't memorize, निकाल लो कि भाई escape kinetic energy देखो escape kinetic energy जो surface की उपर होगी it is equal to surface की उपर जो gravitational potential energy है उसका magnitude देखो चाहे फॉर्मूला गूल जाओ यह फॉर्मूला कंक्लूजिव पॉमूला है सो यह मेर पास आगया escape velocity surface की उपर उसी दरीके से अगर मानों मैं escape velocity किसी external point के लिए निकालो तो अपकी बाद डिनॉमिनीटर में obvious सी बात है small r आजाएगा small r small r आगया center से लेके surface तक का distance plus surface से लेके यह वाला distance यह मास की terms में लिखा अब तुम लोग इसको density की terms में भी लिख सकते हो density of the planet की terms में सिफ मास को लिख दो density multiplied by volume तो इसको density की terms में भी लिखा जा सकता है questions करेंगे हम लोग तीन बज़े वाली class में सारी question types है इसको gravitational acceleration on the surface की terms पर भी लिखा जा सकता है लेकिन वो सब questions हम लोग करेंगे हमारी तीन बज़े वाली class में अभी conceptual clarity गें कर लो इक बार so this is exactly what I was talking about तो मैं तुम्हें बोल रहे हूं कि escape velocity या और escape kinetic energy को work function की तरह लो for example मानों अगर मैं escape velocity को work function की तरह ले लो तो मैं तुम्हें बोल ले हूं मानों अगर मैं body को escape velocity से कम velocity के साथ project करूँ तो अभीसी बात है body नहीं infinity तक जाएगी एक maximum height तक जाएगी दुबारा से body दुबारा से earth के पास आ जाएगी अगर मैं body को escape velocity के साथ की project करूँ तो infinity तक चली जाएगी लेकिन infinity तक पहुँचने के बाद उसके पास कोई extra kinetic energy नहीं है और अगर मैं escape velocity से जादा velocity के साथ project करते हूँ तो बाहर जानने के बाद उसके पास एक extra energy बचेगी जिसको interstellar kinetic energy बोला जाता है उससे associated velocity को interstellar velocity बोला जाता है that is it अच्चों that is it जैसे कि मानो मैं तुम्हें अभी यहाँ पर दो तीन question कराऊं थोड़ा सा confidence build होने के लिए क्योंकि यही पूरा topic है खतम मानो मैं तुम्हें बोलू यह planet है capital M mass का capital R के radius का तो इतने distance के उपर बताओ escape velocity कितनी है तो मैं तुम्हें बता चूब के कुछ तो फायदा हो मेरी class में आये हो मैं तुम्हें बोलू इस point के उपर रखे हुए small M mass को जिसको तुम्हें escape करा रहे हो इस point के उपर उसकी gravitational potential energy का magnitude निकाल लो तो center of the earth और ये वाले point के बीच में जो distance है it is capital R plus capital R by 2 which is 3 capital R by 2 खतम तो अब तुम्हें पता लग गया कि भाई ये वाले point के उपर जो gravitational potential energy है small M mass की उसका magnitude कितना आ गया gravitational constant small M mass capital M mass divided by 3 capital R by 2 escape velocity के formula को मत याद रखो तो जो gravitational potential energy का magnitude होगा इस point के उपर इस small M mass का वही इसकी escape kinetic energy है which is half multiplied by small M mass escape velocity का square ये होते हैं conceptually questions को solve करना तो अब यहां पर values बगेरा निकाल सकते हो ये देखो escape velocity की value आगी under root of 4G capital M divided by 3 capital R कि मैं जिस body को escape करा रही हूँ उसकी escape kinetic energy तो इसके mass पर depend कर रही है लेकिन escape velocity इसके mass के उपर depend है नहीं कर रही है मानों मैं तुम लोगों को बोलों कि भाई मैंने बॉडी की surface से बॉडी को project किया escape velocity से आधी velocity के उपर अब मैं तुमसे पूचूं कि भाई बताओ ये बॉडी कितनी maximum height पर जाएगी तो बच्चा जी conservation of mechanical energy एक तो ये question आगे escape velocity को निकालने वागे question तो obvious ही बात है तीन बजे वाला session है हमार पास अभी concept के उपर focus करते हैं मैं तुम्हें यही ट्रेक दे रही थी escape velocity किसी भी point के उपर कि तुम्हें एक body के निकालना जाते हूँ उस body की gravitational potential energy निकालो उस point के उपर उसका magnitude ही escape kinetic energy है तो देखो मैंने तो नहीं formula लगाया सिर्फ concept से हो गया बाकि formula तुम यहाँ पर लगा सकते हैं तो अगर center of the planet से distance इतना है तो escape velocity ऐसे निकलता है लेकिन ये conclusive formulas है अपकी बार दूसरी चीज मैं तुम्हें ये बोल ले थी कि मानो अगर escape velocity से कम velocity के साथ project करूँ तो body escape नहीं करती है maximum height तक जाते हैं फिर दुबारा से हमारे planet को हिट करती है यही होता है ना यह देख लो यह question मैं तुम्हें दे रही हूँ मैं तुमसे पूछों बताओ कितनी maximum height तक जाएगा तो mechanical energy की conservation ही तो करनी है कि initial mechanical energy इस point के लिए और final mechanical energy इस point के लिए define करूँ that is it तो अगर मानो मैं initial mechanical energy की बात करूँ तो यहां पर kinetic energy कितना आ गया half multiplied by mass multiplied by escape velocity divided by 2 का square gravitational potential energy की बात करूँ तो center of the planet और यह वाले point के बीच में जो distance है वो capital R है तो gravitational potential energy मेरे पास आगई यह final mechanical energy जो है तो final mechanical energy को अगर मानो मैं निकालने लगू तो देखो अपके बार center of the planet और यह वाले point के बीच में distance को मानो मैंने small r ले लिया तो मैं बोल दूँगी mechanical energy final point पे आगी यहाँ पर kinetic energy तो है नहीं तब यह और उपर नहीं जा रहे है अब्वेसी बात है यहाँ पर kinetic energy 0 है final point के उपर और gravitational potential energy हो गए मेरे पास यह that is it initial mechanical energy is equal to the final mechanical energy solve it and you will get the answer अब भी देखो purely mathematical है half m escape velocity का square मेरे पास आ गया इतना देखो इतना division में एक यहाँ पर 1 by 4 भी आ रहा है यह मेरे पास आ गया यह यह मेरे पास आ गया यह देखो तो g capital m small m g capital m small m g capital m small m side में गया तो मेरे पास यहाँ पर क्या बचा 1 divided by 8 times of capital R minus 1 divided by capital R is minus 1 divided by small r so 1 divided by small r की वाल्यू मेरे पास आ गया 1 divided by capital R minus 1 divided by 8 capital R which is 7 divided by 8 capital R तो मेरे पास small r की वाल्यू आगी 8 capital R by 7 I know कर लोगे लेकिन फिर भी करना मुझे कुछ और भी तो बताने तो यह वाला डिस्टन्स अगर तुम लोगोंने निकाल लिया 8 capital R by 7 तो यह हाइट निकालना बड़ी बात थोड़ी होगे हाइट की वाल्यू आगे capital R हाँजी हाइट की वाल्यू कितने आजाएगे हाइट की वाल्यू देख लो यह 8 capital R by 7 है यह capital R है तो यह 8 capital R by 7 minus capital R तो यह वाली वाल्यू आगे 8 capital R by 7 minus capital R ये बोल रहे हूं मैं तुम रहे हूं को ये सारे questions है concept के उपर focus करो question के लिए already हमारे पास class है आखरी चीज कि मानो आपके बार मैं escape velocity से जादा project करो तो obviously बात है escape velocity से जादा project करूँगी तो infinity के बाद पहुँचने पर उसके पास kinetic energy भी है मतलब उसके पास velocity भी है इसी kinetic energy को interstellar velocity बोला जाता है इसी velocity को interstellar velocity बोला जाता है interstellar kinetic energy interstellar velocity इनका बस हो गया class को leave कर सकते हैं मैं chapter बीच में चोड़ी चोड़ सकती हूं इतने students मुझ पे ऐसी सोच के बैठेंगे लेकिन बीच में छोड़ देते हैं you can't do that इतना तो perseverance तुमारे दमाग में होना चाहिए कि जो करने को बैठे हो अगर उसमें थोड़ा सा जाधा time लग रहे है तो ना तो उसको तुम उपर उपर से करोगे ना तुम उसको बीच में छोड़ सकते हो ऐसे ही पढ़ाई होती है और ऐसे ही पढ़ाया भी जाता है तो जिन बच्चों को जाना है वो जा सकते हैं I cannot leave the chapter in between you should not leave the chapter in between है ना गाने थोड़ी का रहे हैं तुमारे syllabus का ही कर रहे हैं इस चाप्टर में से दो क्वेश्चन आते हैं आठ मार्क्स होते हैं तो मानो मैं अपकी बार तुम्हें बोलूं कि भाई मैंने ना बॉड़ी को यहां पर सर्फिस ऑफ दी प्लानेट से इतनी वेलोसिटी के साथ प्रोजेक्ट कर दिया तो इन्फिनिटी के ऊपर पहुंचके उसकी इंटरस्टेलर फेलोसिटी निकालो क्या दिक्कत की बात है mechanical energy को ही तो conserve करना है कि जो initial mechanical energy है और final mechanical energy है सिम होने चाहिए so mechanical energy at the surface should be equal to the mechanical energy at infinity तो surface के उपर mechanical energy होगी kinetic energy which is equal to मानो यहाँ पर मैंने मेरे पास m mass की body थी यह मेरे पास मानो small m mass की body थी तो kinetic energy होगी मेरे पास इतनी हाँ जी देखो kinetic energy मेरे पास kinetic energy मेरे पास होगी इतनी potential energy अब तो इतनी बार discuss कर चुगे देख लो center of the planet और small m mass के बीच में capital R का distance है infinity की उपर अबकी बार interstellar kinetic energy यह potential energy 0 है हमेशा interstellar kinetic energy निकालो तो यह वाली वाली हो आगी half m 4 multiplied by 2g capital M by R minus g capital M small m by R तो तुम देख पार है अगर मनो मैं g capital M small m by R को अगर मैं common ले लू तो यहां पर आजाता है 4 minus 1 which is 3g capital M small m by R this is the escape kinetic energy sorry this is the interstellar kinetic energy तो यह interstellar kinetic energy है तो यह हो जाएगा half multiplied by mass of the body multiplied by interstellar velocity का square तो तुमाइर पास interstellar velocity आजाएगी इतने यह थोड़ी रखा जाता है यह सब देखो यह रटने वाली बात है नहीं ऐसे अंगिनत questions बन सकते हैं यह मेरे पास आगए interstellar velocity so this is what I was talking about तीनों question type करा दिये obviously बात है एक बार करवाना काफे नहीं होता the reason being कि we are only focusing on the conceptual clarity कि भाई देखो चाहे मैं उतनी velocity से project करूं जो escape velocity से आधा है यह मैं उस velocity से project करूं जो escape velocity से डबल है तो इस पे नहीं फर्क पड़ता body escape कर रही है कि नहीं कर रही है mechanical energy conserved रहेगी this was the concept और यहाँ पर concept यह था किसी भी point पर escape velocity निकाल ली हूँ you have the equations I have no problem with the equations you can always use this equation where this is the distance between the point जहां से escape करा रहे हूँ and the center of the planet मैं बोल ली हूँ conceptually निकाला जा सकता है क्योंकि escape velocity का formula conclusive formula है you don't remember that तो इस point पर escape velocity निकालने के लिए मैं इस point पर escape kinetic energy निकालूंगी जो इस point के ऊपर जो रखा हुआ small m mass है जिसको मैं escape कराना जाते हूँ उसके gravitational potential energy का magnitude है तो तुम देख लो इस सारे interrelated topics थे अब अगर मैं orbital velocity की बात करूँ जो हमारा आखरी topic है तो orbital velocity वो velocity है जिससे कोई भी satellite earth के around या फिर planet के around घूमती है यहाँ पर भी कोई equation नहीं है जैसे escape velocity में कोई equation नहीं थी वो तो conclusive equation थी जो बच्चे याद रख लेते हैं तुम्हें याद रखने की ज़रुरत नहीं है तो orbital velocity वो velocity है जिससे कोई भी satellite planet के around एक circular orbit में घूमेगा तो concept बस इतना है जैसे हम जब sun के around revolve कर रहे होते हैं तो gravitational force हमें centripetal force प्रोवाइड करता है यहाँ पर मानौ अगर मैं बोलूँ कि मेरे पास एक satellite है small m के मासकी हैना जो center of the earth से small r के distance के उपर भूम रही है मतलब जो उसका radius of the orbit है small r है अगर मानौ उसकी velocity v0 है तो यह obvious सी बात हमें लिख सकते हूँ कि भाई इसके उपर जो centripetal force लग रहा है इस प्रोवाइड़ बाई ग्राविटेशनल अट्राक्टिव फोर्स बिट्वीन दी प्लानेट और इस साटलाइट तो यह लोग यह आगे और बिटल विलॉसिटी का तुम्हारे पास फॉर्मुला वाट विल यू दू बिद इस फॉर्मुला वाट विल यू दू बिद इस फॉर्मुला अगर यह प्लानेट के अराउंड रिवॉल्फ कर रहा है तो प्लानेट और इसके बीच में जो ग्राविटेशनल फोर्स है तो प्लानेट का मास यहाँ पर कंसेंट्रेटेटेड इसका मास यहाँ पर concentrated, दोनों के बीच में distance ही है so यह जो gravitational force इन दोनों के बीच में लग रहा है, that is providing the centripetal force to the satellite so that it can revolve around the planet so centripetal force mv square by r होता है, mass of the planet radius of the orbit of the planet sorry, mass of the satellite radius of the orbit in which the satellite is revolving, वो चाहिए और यह वाली velocity, इस velocity को orbital velocity होला जाता है तो मानू, अगर इन केस मैं तुमसे question बोस लो, कि भाई, यह planet है, खतम चाप्टर कि मानू, मैं तुम्हें बोलो, planet है small m के mass का, capital R के radius का मैं तुम्हें बोलो, एक satellite surface से इतने distance के उपर घूम रही है, this is one of your previous year question और एक satellite surface से इतने distance के उपर घूम रही है मैं तुमसे इन दोनो, orbital velocity का ratio पूछते हूँ कि भाई, अगर मानू, इस orbital velocity यह V1 है, यह V2 है मानू, मैं तुमसे पूछूँ, V1 भाई, V2 बताओ कितना है, क्या दिक्कत होगी भाई, formula थोड़ी है equation लिख दो तुमें सिर्फ equation लिखनी और फिर orbital velocity निकाल सकते हो तो जब तुम equation लिखोगे तो तुमें बता लगेगा, orbital velocity is inversely proportional to the under root of the radius of the orbit देखो orbital velocity of a satellite does not depend on the mass of the satellite it only and only depends on the mass of the planet and radius of the orbit तो पहले वाले जो मेरे पास satellite है, पहले वाले satellite का जो radius of the orbit है वो two times the capital R है नहीं, गलत answer दे रहे हो radius of the orbit surface से क्यों measure कर रहे हो radius of the orbit center से measure होगा ना तो पहले वाले के लिए two times of capital R है दूसरे वाले के लिए three times the capital R है so V1 by V2 is going to be given by under root of R2 by R1 तो पहले वाले का orbit जो है वो है two times the capital R दूसरे वाले का है, three times the capital R value आ गई मेरे पास है यह, this is one of your previous year questions सब हो चुका है, K plur, B plur देखिए this is very easy, the concept should be clear, already बच्चों हमारे पास अब तीन बजे का practice session है, इसके अंदर question practice करेंगे, देखो बड़ा chapter था, I am no one to blame, अगर कोई बड़ा chapter है, उसको तसल्ली से पढ़ाने के लिए इतना time तो लगेगा, तुम बताओ, जितना मैंने explanation दिया है topics के उपर, gravitational acceleration को छोड़के, उस तुमें लगा एक कोई भी ऐसा topic था, जिस पे छोटा explanation दिया जा सकता था, नहीं, आप कैसे 60 slide के explanation को तीन घंडों से कम देर में बांदोगे, तीन घंडे भी नहीं, दो घंडे 50 minute हुए हैं, इसमें भी 5 minute का break था, 5 minute का हमारे introduction था, दो घंडे 40 minute से कम, कैसे बांदोगे आप 60 slides के explanation को, 60 slides, 60 slides, इतना बड़ा chapter था, कहीं कोई हडबड़ी नहीं किया, concept तुमारे clear होने चाहिए, questions वगेरा को में संभाल लोंगे, उससे पहले ना previous here questions करोगे, DPP तो मैं वैसे नहीं देती question practice से पहले, ये session हो जाएगा 90 minute का, 45 questions करेंगे और 90 minute में, फिर तुमारे concept तो obviously बात हैं वो भी पता लग जाएगा, that is all for this session everyone, ये आपके 4 day challenge का पहला दिन था, पहला दिन था, जो भी beginners है, hashtag beginners comment करेंगे, day 1 पे beginners है, day 2 पे experts है, day 3 पे advanced है, day 4 पे immortal है, day 1 में आना कोई बड़ी बात नहीं है, तो जितने भी beginners हैं, जो day 1 पे आये हैं, जिनोंने gravitation को खतम किया है, hashtag beginners का comment, comment section में, छूड़ जाएगे, देखते हैं, कितने beginners advanced तक जाएगे, जो advanced तक जाएगे, I will have a special gift for all of you, कोई भी शुरू कर सकता है, बात खतम करने की है, तो ये हमारे आज के class खतम होती है, टेलग्राम चानल के उबर तुम लोगो, DPPs और PDFs वगेरा सारे मिल जाएगे, छिक है, that is all everyone, hopefully तुम लोगो इस सेशन बहुत पसंद आया हो, हैना सारी concept clear हो गये हो, like कर दीजेगा सेशन को, and comment down, beginners in the comment section, that is all, thank you so much, see you all at